हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains के आईआईटी जेईई और NEET चैनल पे। जी आज हम बात करेंगे rotational motion, एक ऐसा चैप्टर जिससे अक्सर बच्चा घबरा जाता है। अब मुझे नहीं पता क्यों घबराते हो यार, बस एवं हवा बना रखा है रोटेशन मोशन का कि भाई बहुत खतरनाक है, है ना। तो आज का फिर से हमारा एक टारगेट है कि हाँ, आज के दिन में रोटेशन मोशन को कंप्लीट करें। इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज देख लें, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लें, कुछ चंद सवाल और फिर कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। चलो भाई तो शुरू करेंगे जल्दी से। अगर मैं तुमसे बोलूं रोटेशन मोशन क्या है, तो बड़ी सिंपल सी परिभाषा होती है कि एक ऐसा मोशन जिसमें किसी भी बॉडी के हर एक पार्टिकल जो है वो एक सर्कुलर पाथ पे मूव करता है विद the fixed centre, है ना। तो जैसे कि मैं बात करूं रोटेशन मोशन की, तो यहां पे आपको इस झूले के बारे में तो पता होता है ना कि भाई ऐसे ऐसे पूरा रोटेट करता है ये। अगर इसमें मैं इस पूरी बॉडी के कुछ रैंडम पॉइंट्स ले लूं, जैसे एक पॉइंट मैंने यहां पे ले लिया, एक पॉइंट मैंने यहां पे ले लिया, एक पॉइंट मैंने यहां पे ले लिया और एक पॉइंट मैंने यहां पे ले लिया। बेटा हर पॉइंट की एक टेंडेंसी है कि वो एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा। हर पॉइंट की एक टेंडेंसी है कि वो क्या करेगा मेरे बच्चे, एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा सर। वो हर पॉइंट की एक टेंडेंसी है वो एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा सर। हर पॉइंट की एक टेंडेंसी कि वो एक सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा। तो अगर कोई भी बॉडी रोटेट कर रही है तो उस बॉडी पे रखा हुआ हर एक पॉइंट सर्कुलर पाथ फॉलो करेगा और हर सर्कुलर पाथ का एक ही सेंटर होगा बेटा। हर सर्कुलर पाथ का बेटा क्या होगा, एक ही सेंटर होगा, ठीक है। तो इनका कॉमन सेंटर होता है और इसके बाद ये सर्कुलर पाथ फॉलो करते रहते हैं। तो ये एक परिभाषा बड़ी सिंपल सी रोटेशन की। रोटेशन मोशन में जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां से सवाल आने की संभावना है, वो है बेटा मोमेंट ऑफ इनर्शिया। क्या है सर मोमेंट ऑफ इनर्शिया? जैसे आपको पता होगा नॉर्मल केस बॉडीज के केस में जब हम वन डायमेंशन पढ़ते थे तो वहां पे इनर्शिया आता था, जो बोलते थे कि भाई बेसिकली आपको बताता है कि वो मोशन को कितना अपोज कर रहा है या फिर किसी भी चेंज ऑफ स्टेट को कितना अपोज करता है। वैसे ही कहानी रोटेशन में भी होती है कि अगर कोई बॉडी एंगुलर एक्सेलरेशन को अपोज करना चाहती है तो उसके मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिफाइन कर सकते हो। या मैं सिंपली बोलूं कि ये डिफाइन करता है किसी बॉडी के कि वो कितना अपोज कर रहा है उसके चेंज को ऑफ चेंज ऑफ स्टेट के, है ना। चेंज ऑफ स्टेट यहां पे बेटा रोटेशन से हो जाएगा, मोशन की जगह अब हम रोटेशन ले लेंगे या फिर रेस्ट ले लेंगे। तो यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिफाइन करता है कि किसी भी बॉडी का कितना, सॉरी मोमेंट ऑफ इनर्शिया से हम डिफाइन करेंगे, it is the property of a body जिसकी वजह से हम ये डिफाइन कर सकते हैं कि वो अपने स्टेट ऑफ चेंज को कितना अपोज कर रहा है। जैसे इनर्शिया होता था वैसे ही कहानी यहाँ पे भी है ना। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहां पे अलग अलग बॉडीज के लिए अलग अलग होता है। बॉडी जब रोटेट करती है तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है। अब वो डिपेंड करता है कि बॉडी क्या है, दूसरी बात डिपेंड करता है एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है, है ना। इन सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो मैं एक सबसे सिंपल वाले केसेस आपको यहाँ पे लेने वाला हूं, उसी के बेसिस पे आप आगे कुछ थ्योरम्स लगा के और भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड कर सकते हैं। जैसे सबसे पहले हम बात करते हैं डिस्क्रीट पार्टिकल्स के लिए। मान लीजिए मेरे पास एक ऐसा सिस्टम है जिसमें अलग अलग मास पार्टिकल है, ये M1, M2, M3, तो एक डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम हो गई है। और बेटा जब भी डिस्क्रीट पार्टिकल सिस्टम की बात आए या जब भी आपके पास एक पॉइंट मास आ जाए, तो पॉइंट मास अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन से आर डिस्टेंस पे है पॉइंट मास अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन से आर डिस्टेंस पे है तो मेरे बच्चे उस केस में moment of inertia M R square बनता है, याद रखना। एक्सिस ऑफ रोटेशन क्या है? एक ऐसा पॉइंट जो कि वो जो सर्कुलर पाथ फॉलो हो रहे थे ना बेटा यहाँ पे, हाँ, तो ये जो सेंटर है इस सेंटर से एक लाइन को भेज दीजिए अंदर। ये जो सेंटर था यहां से एक लाइन अंदर की तरफ जाती है, दिस इज द एक्सिस बेटा। और ये जो बॉडी रोटेट कर रही है इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है बॉडी, ये बॉडी इस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है। तो एक्सिस ऑफ रोटेशन ये वो एक्सिस होती है जिसके अबाउट बॉडी रोटेट करती है। तो this is the axis of rotation. और एक्सिस ऑफ रोटेशन से अगर हमारा मास पार्टिकल आर डिस्टेंस पे है, so the moment of inertia comes out be M R square. पहले वाले केस में बेटा it will be your M one R one square. क्या यहाँ पे आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता चलता है? बिल्कुल sir, M one R one का स्क्वायर। यहाँ पे moment of inertia I three, it will be your M three R three का square, it will be your M two R two का स्क्वायर, है ना। तो यहाँ पे हमने क्या डिफाइन किया? मोमेंट ऑफ इनर्शिया को डिफाइन किया। अब सर यहाँ पे तो तीन तीन पार्टिकल है, अगर मुझे टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो सीधा प्लस कर दो इनको। टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना चाहते हो, net moment of inertia will be I one plus I two plus I three कर देना, प्लस I three कर देना। So it will be your M one R one square plus M two R two square plus M three R three square, कहानी चलती जाएगी, ठीक है। तो इसको क्या मैं ऐसे भी लिखता हूं? ऐसे लिख सकते हैं क्या? देखना एक बार, है ना। मैं इसको ऐसे लिखूं तो चलेगा क्या? समेशन एम आई आर आई का स्क्वायर और आई का वैल्यू वन से लेके एन तक चलता जाएगा। आई का वैल्यू वन पुट करोगे M one R one square, summation का मतलब प्लस। आई का वैल्यू टू पुट करोगे M two R two square, summation का मतलब प्लस। आई का वैल्यू थ्री पुट करोगे M three R three square, summation का मतलब प्लस। फिर आई का वैल्यू फोर पुट करोगे, ऐसे कहानी चलती जाएगी, है ना। तो ये तो डिस्क्रीट पार्टिकल के लिए हुआ बेटा, ये जो कहानी डिफाइन की है वो फॉर द डिस्क्रीट पार्टिकल। अगर यहीं पे कॉन्टिन्यूस बॉडी आ जाए तो फिर क्या करें? जैसे कि आप नीचे वाले केस में देख सकते हो, एक कॉन्टिन्यूस बॉडी आ गई। बेटा ऐसे केसेस को सॉल्व करने के लिए आप हमेशा स्मॉल एलिमेंट लेते हो। तो भाई फिर से वही बात, ये हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन था। एक्सिस ऑफ रोटेशन से एक्स डिस्टेंस पे एक छोटा सा एलिमेंट हमने कंसीडर कर लिया। एक्सिस ऑफ रोटेशन से आर डिस्टेंस पे मैंने क्या किया, एक छोटा सा एलिमेंट कंसीडर किया। बेटा आर डिस्टेंस पे अगर एक छोटा एलिमेंट हमारे पास है तो क्या इस छोटे से एलिमेंट का मास डीएम नहीं होगा? सोच के देखना भाई, पूरी बॉडी का मास अगर कैपिटल एम है तो छोटे से एलिमेंट का मास डीएम हो जाएगा। इस छोटे से एलिमेंट के लिए एक छोटा सा मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिफाइन किया जाएगा, di equals to dm r square.
पर सर मुझे तो पूरी बॉडी के लिए चाहिए, तो आई को लिखेंगे इंटीग्रेशन ऑफ डी आई करके, integration of R square D M करके। मेरे बच्चे यहाँ पे आपके पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने के लिए इंटीग्रेशन का यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप निकालना चाहते हो तो आपको इंटीग्रेशन का यूज करना पड़ेगा। आर स्क्वायर डीएम, बेटा एक छोटा सा एलिमेंट एक्सिस ऑफ रोटेशन से आर डिस्टेंस पे लिया, आर स्क्वायर डीएम करके आप इसको इंटीग्रेट कर देना, लिमिट्स लगा लोगे तो उससे आंसर मिल जाएगा, ठीक है। सर रिजिड बॉडीज में कौन कौन आता है, जैसे कि रॉड आ गई, जैसे कि सिलेंडर आ गया, जैसे कि स्फेयर आ गया, है ना, या फिर कोई और डिस्क वगैरह आ जाए, है ना, डिस्क आ जाए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब हमारे रिजिड बॉडीज में आते हैं। तो मैं इन सब के लिए आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने सिखा दूंगा और उस एक्सिस के अबाउट सिखाऊंगा जो उनके सेंटर से पास हो रही है। उसके बाद आप पैरेलल एक्सिस और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम का यूज करके बाकियों के लिए भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हैं। जैसे कि सबसे पहला केस मैं जो यहां पे कंसीडर कर रहा हूं वो ले रहा हूं बेटा एक रिंग का, ठीक है। <clears throat> रुको एक मिनट, अच्छा रिंग डिस्क का साथ में लूंगा, चलो उससे पहले मैं आपको एक्सिस थ्योरम पढ़ा देता हूं। बेटा यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया को फाइंड करना है तो आप इन थ्योरम्स का यूज कर सकते हो। सबसे पहले होता है बेटा perpendicular axis theorem. Perpendicular axis theorem हमसे क्या बोलता है कि भाई साहब अगर आपके पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया है अबाउट सम एक्सिस, है ना, और आपको बाकी के एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, जैसे इस केस में बेटा मान लीजिए ये वाई एक्सिस हो जाएगा, इस केस में मान लीजिए this is your Y axis, this is your X axis, और मेरे बच्चे यहां पे ऐसे जेड एक्सिस भी होगा। दिखता है सभी को आपको? हाँ सर। सो आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया वाई के अबाउट पता है, है ना। अगर आपको I about the Y axis, it's the moment of inertia about Y axis, it's the moment of inertia about Y axis. अगर आपको ये पता है, अगर आप moment of inertia about the Y axis जानते हो तो आप एक काम करना, I x plus I Z करना तो वो आई वाई के बराबर होगा। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम यही कहता है, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम यही कहता है, ठीक है। तो I X plus I Y I Z जो है वो आई वाई के बराबर होगा। अच्छा, अगर आपको जेड के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना होता, एक्स और वाई के पता होता, तो I X plus I Y equals to I Z करना। तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर है तो इसके लिए बेटा I X plus I Y I Z के बराबर भी हो सकता है, also I Y plus I Z I X के बराबर भी हो सकता है। वो गिवन कंडीशन के हिसाब से होगा कि आपको क्या क्या गिवन है।
बाकी परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम यही कहती है कि दो परपेंडिकुलर दो एक्सिस के अबाउट अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया को ऐड करते हो तो आपको तीसरे मोमेंट ऑफ इनर्शिया का मिलता है, तीसरे एक्सिस के अबाउट का मोमेंट ऑफ इनर्शिया मिलता है जो कि परपेंडिकुलर है। लेकिन ये चीजें तभी वैलिड होगी जब ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर है बेटा। एक्सिस अगर परपेंडिकुलर होती है तो ही एक बातें लगेगी, अदरवाइज ये बातें नहीं लगती है। इस बात का ध्यान रखना आप लोग, ठीक है, समझते हो ना सारी बातें। तो ये सारी अभी चीजें मैं लिखना रहने देता हूं, है ना, यही लिखे रहने देता हूं, देख लेना तुम लोग। अच्छा एक बात बताओ, इस डायग्राम को देख के तुम्हें और क्या फीलिंग आ रही है? दो मिनट के लिए मैं हटा देता हूं इन सब चीजों को। इस डायग्राम को देख के तुम्हें क्या फीलिंग आती है? उस डायग्राम को देख के सर ये डिस्क कैसी वाली है, हॉरिजॉन्टल प्लेन में है, तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया z के अबाउट होगा वही मोमेंट ऑफ इनर्शिया x के अबाउट होगा। सोच के बताओ ना यार, क्या ऐसी बातें बोल सकता हूं मैं? सोचो जरा, x axis along the diameter, z axis along the diameter और y axis perpendicular to the diameter. तो जो x axis है वही z axis है। अरे यार x axis और z axis दोनों डायमीटर के अलोंग है, तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया x के अबाउट आएगा वही z के अबाउट आएगा, due to symmetry, due to symmetry. Symmetry की वजह से ये सारी बातें बिल्कुल वैलिड होने वाली है कि जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया x के अबाउट आता है वही मोमेंट ऑफ इनर्शिया z के अबाउट भी रहेगा। Y तो परपेंडिकुलर हो गया ना, हाँ सर। तो देखा ऐसे आप फाइंड कर सकते हो आई एक्स। अब ये सारी इक्वेशन, <laughs> ये सारी बातें उठा के अगर यहां रखोगे तो आप x के लिए या फिर z के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो अगर आपको y का पता है तो। तो ये परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम है, याद रहेगी। उसके अलावा आता है पैरेलल एक्सिस थ्योरम। क्या कहता है पैरेलल एक्सिस थ्योरम? कि भाई साहब अगर आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है about the centre of mass, अगर आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है about the centre of mass, ये रहा सेंटर ऑफ मास, अगर आप आईसीएम जानते हो तो किसी भी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है तो आप करेंगे ICM plus MD square where M is the mass of the body. ICM plus MD square where M is the mass of the body and D is the distance of the axis from the axis passing through the center of mass. ये जो एक्सिस है इसका डिस्टेंस फ्रॉम दिस एक्सिस या फिर from the centre of mass वो d हो जाएगा। सेंटर ऑफ मास से इस एक्सिस का जो डिस्टेंस है वो d हो जाएगा, वो d यहां पे लिखेंगे md square, ICM plus MD square. ठीक है भाई, यहां तक तो कोई समस्या नहीं होगी किसी को भी। एक्सिस थ्योरम पता चल गए। अब मैं आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताऊंगा अबाउट द एक्सिस जो कि सेंटर ऑफ मास से पास होगी। मैं सेंटर ऑफ मास के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताऊंगा, बाकी के लिए आप सब खुद से फाइंड कर सकते हो, ठीक है। चलिए भाई, तो ये सारी बातें पता थी। इसके बाद सीधा हम रिंग पे आते हैं, एक ऐसी रिंग जिसका मास m है, रेडियस r है, तो moment of inertia m r square हो जाएगा बेटा। आप देख सकते हो कि जो ये बात है वो सेंटर ऑफ मास से पास हो रही है, है ना। ये जो एक्सिस है हमारी ये जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है मेरे बच्चे, वो कहां से पास हो रही है? रिंग के सेंटर से पास हो रही है। अच्छा, मैं अगर आपसे बोलूं कि भाई इसके अबाउट तो पता है, किसी और के इसके अबाउट बताओ मुझे, मुझे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए अबाउट दिस एक्सिस है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए कितना होगा। तो क्या आप यहां पे परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम लगा के सॉल्व करेंगे? तो यहां पे इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनता है M R square by two, perpendicular axis theorem लगा के देख लेना बेटा। I Y equals to I X plus I Z. बेटा यहां पे देखो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जेड के अबाउट है वही मोमेंट ऑफ इनर्शिया एक्स के अबाउट भी होगा। I X plus I Z equals to I Y, Y के अबाउट है एम आर स्क्वायर, तो यहां से M R square by two, इसके अबाउट भी M R square by two. तो यहां पे आपने इसको परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम से सॉल्व किया। मान लीजिए कोई आपसे मुंह पूछ ले कि भाई साहब मुझे तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए about this axis I dash, तो मेरे बच्चे यहां पे आप क्या करोगे, ये देखो ये कितने डिस्टेंस पे रखा है, आर डिस्टेंस पे, रेडियस पे है ना, आर डिस्टेंस पे ये वाली एक्सिस है, सेंटर ऑफ मास से आर डिस्टेंस पे, सेंटर ऑफ मास पे है एम आर स्क्वायर, ये भी एम आर स्क्वायर, तो यहां पे हो जाएगा two M R square. Centre of mass के एक्सिस के अबाउट है moment of inertia M R square, R distance पर रखा है, M is the mass of the ring, तो M R square plus M R square two M R square is the moment of inertia about this axis. बड़ा सिंपल सा फंडा है मेरे बच्चे, कुछ भी दे दे आप किसी भी एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाल सकते हो अगर आपको परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम और पैरेलल एक्सिस थ्योरम पता है तो, ठीक है। तो वो कहानी रिंग के लिए है, वैसे ही मैं डिस्क के लिए बता रहा हूं। एक ऐसा एक्सिस जो सेंटर से पास होता है given by M R square by two. Annular disc बेटा ऐसे डिस्क जिसमें सिर्फ इतना सा पार्ट होता है, अंदर हॉलो है, बाहर से भी हॉलो है। एक मोटी रिंग जो होती है ना वो एक एन्युलर डिस्क की तरह बिहेव करती है ना। मान ले ऐसे ये वाले पार्ट, ठीक है, ये अंदर से हॉलो है, सिर्फ इतना सा पार्ट भरा हुआ है, बाकी पूरा खाली है मेरे बच्चे। इसको कहते हैं एन्युलर डिस्क, एन्युलर डिस्क। बेटा इस एन्युलर डिस्क में दो रेडियस होते हैं, एक होता है इनर रेडियस, एक होता है आउटर रेडियस। तो R1 अगर हमारा इनर रेडियस है, R2 हमारा आउटर रेडियस है, तो डिस्क है ना बेटा, तो डिस्क का फॉर्मूला लगेगा, लेकिन R की जगह इस बार R1 square plus R2 square हो जाएगा, ठीक है। R की जगह इस बार क्या हो जाएगा, R1 square plus R2 square हो जाएगा। तो ये एक और फॉर्मूला हो गया हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया का। समझ आ रही है बातें, क्या चल रहा है यहाँ पे, क्लियर है यहां तक तो सब कुछ? अच्छा, इसमें भी अगर मैं पूछूं कि भाई बता दो किसी और एक्सिस के अबाउट, अगर तुम्हें z के अबाउट, ये सारी बातें बेटा z के अबाउट चल रही है ना, अगर मैं आपसे x और y के अबाउट पूछूं तो बता दोगे, इसका वन बाय फोर हो जाएगा। अगर मैं आपको इस एक्सिस के अबाउट पूछ लूं I डैश के अबाउट, तो I डैश के अबाउट आप पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगा के सॉल्व कर सकते हो इसको। कोई रॉकेट साइंस नहीं है बेटा इसमें, बड़ा सिंपल है सब कुछ।
चलो भाई, इसके अलावा बेटा मोमेंट ऑफ इनर्शिया स्फीयर के लिए बहुत ज्यादा सवालों में आएगा, जैसे सॉलिड स्फीयर के सेंटर से अगर पास हो रहा है so two by five M R square. बेटा सॉलिड स्फीयर में वो भले कहीं से भी पास हो सब बराबर होता है, ऐसे पास हो, ऐसे पास हो, ऐसे पास हो या फिर ऐसे हो, सब के about moment of inertia same ही रहेगा बेटा, आई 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 आई, क्योंकि सारे के सारे देखो भाई सॉलिड स्फीयर क्या होता है बेटा, सिमेट्रिक होता है। स्फीयर जो होता है वो क्या होता है, सिमेट्रिक होता है। तो कोई सी भी एक्सिस ले लो, भले ऐसी वाली एक्सिस लो, ऐसी वाली एक्सिस लो, ऐसी वाली एक्सिस लो, ऐसी वाली लो, या एक ऐसी एक्सिस जो इधर से ऐसे जा रही है, ऐसे जा रही है, सबके about moment of inertia same रहेगा, two by five M R square solid sphere के लिए ये वाली बातें रहती है। लेकिन वहीं पे अगर स्फीयर में आपसे पूछ लिया जाए what is the moment of inertia about this axis, hmm, I dash, अच्छा तो इसके अबाउट आपको पता है moment of inertia two by five M R square, ये रेडियस है आर, इसका मास है एम, तो it will be seven by five M R square. सोच के देखना क्या यही आंसर बनेगा कि नहीं बनेगा। Two by five M R square plus M R square, seven by five M R square. समझ रहे हो बात को? तो इस एक्सिस के अबाउट हो जाएगा seven by five M R square, parallel axis theorem से आपने सॉल्व कर लिया। कुछ भी दे सब आप निकाल सकते हो। तो टेंजेंशियल एक्सिस के लिए जो रहेगा seven by five M R square, बाकी जो भी एक्सिस हो बेटा उसके लिए two by five M R square रहेगा। वैसे ही हॉलो स्फीयर के लिए ये होता है बेटा two by three M R square. अब हॉलो स्फीयर में कोई सी भी एक्सिस हो, ये हो, ये हो, ये वाली हो या ये वाली हो, सबके लिए two by three M R square. लेकिन वहीं पे अगर मैं आपसे पूछ लूं what will be the moment of inertia for this axis, hmm, तो ये दिक्कत हो जाएगी, I dash कितना होगा। So two by three M R square plus M R square, बेटा ये five by three M R square हो जाएगा उस केस में। फिर two by three M R square, इसके बाद तो पता है ना two by three M R square होता है, ये डिस्टेंस are हो जाएगी बेटा, इसका मास एम हो जाएगा। So two by three M R square plus M R square, so it will be five by three M R square. तो this is the moment of inertia about this green axis. So सिर्फ आपको perpendicular axis theorem, parallel axis theorem, ये सब पता होनी चाहिए, आप सब निकालोगे। फिर बहुत ज्यादा पूछता है भाई स्फीयर के लिए तो अच्छा खासा ही पूछ लेता है वो, उसको बहुत पसंद है स्फीयर, है ना। हॉलो के लिए टू बाई थ्री, सॉलिड के लिए two by five. Apart from this वो थिन हॉलो सिलेंडर के लिए भी पूछता है कभी कभार। तो बेटा यहाँ पे एक हॉलो सिलेंडर है जिसमें एक ऐसी एक्सिस है जो कि लेंथ को काट रही है, आप देख रहे हो यहाँ पे लेंथ थी और ये एक्सिस कुछ इस प्रकार है कि वो लेंथ को कट कर रही है। उस केस में मेरे बच्चे मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनता है M R square by two plus M L square by twelve, M R square by two plus M L square by twelve. देखो भाई अगर एक रॉड आपके पास होती है और अगर एक्सिस रॉड के सेंटर से जा रही है तो इस एक्सिस के about moment of inertia M L square by twelve होता है, where L is the length and M is the mass. तो रॉड की तरह ही ये भी बिहेव कर रहा है सर, रॉड की तरह ही ये भी बिहेव कर रहा है। तो अगर एक ऐसी एक्सिस जो कि इसको कट कर रही है तो it will be your M L square by twelve. तो ये कटिंग की वजह से M L square by twelve हो गया। साइड से देखो मेरे बच्चे, साइड से देखने पे आपको एक रिंग की फीलिंग आ रही है, अगर आप किसी भी हॉलो सिलेंडर को सामने से, साइड से, इधर से देखोगे तो आपको एक रिंग की तरह दिखेगा, वो रिंग की वजह से दिखेगा। तो यहाँ पे बेटा बोलो इसके परपेंडिकुलर है ना, इस एक्सिस के अबाउट देख लेते हैं हम लोग। So this will be your M R square by two, क्योंकि इस एक्सिस के अबाउट आप जानते हो it will be your M R square by two, है ना। तो रिंग के अगर अलोंग द डायमीटर कोई एक्सिस होता है तो M R square by two होता है और लेंथ के लिए M R square by twelve हो जाता है। ये हॉलो सिलेंडर के लिए है बेटा, ठीक है, ये हॉलो सिलेंडर के लिए। अच्छा, कोई ऐसी एक्सिस आए जो कि बिल्कुल सेंटर से ऐसे पास हो, पहले वो वाला एक्सिस था बेटा, वो ऐसा वाला एक्सिस था, वो जो एक्सिस था वो ऐसा वाला था, अभी एक्सिस ऐसा है बिल्कुल सेंटर से जा रहा है, उस केस में एम आर स्क्वायर हो जाएगा बेटा जो रिंग के लिए होता था। मैंने बोला ना, अगर इसको सामने से देखोगे तो बिल्कुल रिंग की तरह दिखता है ये। हॉलो सिलेंडर को सामने से देखोगे तो बिल्कुल रिंग की तरह दिखता है। तो जो काम आपने रिंग के लिए किया था वही काम आप यहां पे भी कर देना। हम्म, यहां तक तो क्लियर है सारी बातें। फिर बात करेंगे बेटा सॉलिड सिलेंडर के लिए, तो फिर से वही कहानी लगाने जा रहा हूं मैं। अगर तुमने एक ऐसा एक्सिस लिया जो सामने से दिखता है तो सामने से देखने पे एक डिस्क की तरह दिखेगा। सॉलिड सिलेंडर अगर मैं सामने से देखूं तो एक डिस्क की तरह दिखता है, और मेरे बच्चे मुझे बताएंगे कि डिस्क के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या M R square by two होता है क्या, बोलो जरा। एक ऐसा एक्सिस जो कि बिल्कुल सेंटर से पास हो रहा है, परपेंडिकुलर है, ऐसा एक्सिस जो कि सेंटर से पास हो रहा है, परपेंडिकुलर है, moment of inertia M R square by two. अच्छा देखो अब इधर आओ, यहां पे आगे हम लोग, यहां पे लेंथ के परपेंडिकुलर है, लेंथ के परपेंडिकुलर है, तो भाई फिर से वही M L square by twelve, और साथ ही साथ ऐसा एक्सिस जो along the diameter of the disc है। बेटा अगर डिस्क के डायमीटर के अलोंग होता है तो वो M R square by four, और यहां पे लेंथ को काट रहा था इसलिए M L square by twelve. Length की कटिंग होगी M L square by twelve आएगा। यहां पे आप देख रहे हो अलोंग द डायमीटर है इसलिए M R square by four हो गया। ठीक है, अंतर समझते हो ना इसमें। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिर उसके बाद हॉलो सिलेंडर आता है जिसमें इनर रेडियस और आउट, आउटर रेडियस हो। अगर मेरे पास स्मॉल आर इनर रेडियस है मेरे बच्चे और कैपिटल आर हमारे पास आउटर है, तो उस केस में हम लोग क्या करेंगे, अगर स्मॉल आर इनर रेडियस है और कैपिटल आर आउटर रेडियस है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनता है फिर से वही बेटा, इधर से एक ऐसी एक्सिस जो कि सेंटर से बिल्कुल जा रही है, अगर इसमें इनर रेडियस आउटर रेडियस नहीं होता तो मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लगता M R square by two का, ठीक है, डायरेक्ट फॉर्मूला लगा देते हैं M R square by two का। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है मेरे बच्चे, दो दो रेडियस है इसलिए R square plus outer radius का भी स्क्वायर करना पड़ेगा आपको, ठीक है, बहुत बढ़िया। फिर यहाँ पे अगर मैं एक्सिस ऐसी ले लूं जो लेंथ के परपेंडिकुलर है, बेटा अगर एक्सिस मेरी लेंथ के परपेंडिकुलर आ रही है, उस केस को सॉल्व करने के लिए फिर से वही M L square by twelve और वो वाला पार्ट पूरा यहाँ पे, क्योंकि इसके along M R square by four हो जाती है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ठीक है। तो ये वाली बातें थोड़ा सा ध्यान रख लेना, बाकी और कुछ भी नहीं है इसमें। फिर समझ आता है आपको? फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए, कोई नहीं पूछेगा कहां से आया कैसे आया, फॉर्मूले पता है तो सब कुछ हो जाएगा आपसे सॉल्व, ठीक है। इसके बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया से आगे बढ़ते हैं, टॉर्क पे आते हैं बेटा। जैसे लीनियर मोशन में जब भी किसी बॉडी को मूव कराना होता था तो आप उस पर एक फोर्स लगाते थे, है ना। तो वैसे ही रोटेशन में अगर आप चाहते हो कि किसी बॉडी को घुमाना है, जैसे कि आपको इसको घुमाना है, तो आप क्या करोगे, ऐसे घुमाओगे? तो बेसिकली कर क्या रहे हो आप, इस पे फोर्स लगा रहे हो, इसको इसके अबाउट घूमना है। This is the axis of rotation बेटा। एक्सिस ऑफ रोटेशन का है? एक ऐसी एक्सिस जो कि यहां से ऐसे पास हो रही है, समझ लो, प्लेन से बाहर आती हुई एक्सिस है। ये एक्सिस ऐसी है जो प्लेन से बाहर आ रही है। अब इसको घुमाऊंगा तो ऐसे घूमेगा ही। तो बेटा इसके ऊपर मैंने फोर्स लगाया इधर की तरफ F force, axis of rotation से आर डिस्टेंस पे मैंने एक फोर्स लगाया। तो बेटा यहां पे टॉर्क को डिफाइन करते हैं as R vector cross F vector. Torque एक वेक्टर क्वांटिटी हो जाती है, so torque can be defined as R F sine theta. This is the general formula मेरे बच्चे, जनरल फॉर्मूले के हिसाब से हमारे पास टॉर्क आता है, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिएगा बस आप लोग, और कुछ नहीं है, इतना सा ध्यान रखना। यहाँ पे देखो आर और एफ के बीच का एंगल 90 डिग्री बन रहा है, यहाँ पे आर और एफ के बीच का एंगल 90 डिग्री है, तो टॉर्क हो जाएगा बेटा R F sine 90, sine 90 का वैल्यू 1 होता है, तो यहाँ पे टॉर्क का वैल्यू हो जाएगा आर एफ। टॉर्क को इससे डिनोट करते हैं, इसको टाउ कहते हैं, टाउ, ठीक है। टॉर्क वेक्टर क्वांटिटी है, डायरेक्शन वगैरह तुम निकाल ही सकते हो कैसे निकालते हैं। आर वेक्टर की डायरेक्शन, अरे राइट हैंड का थंब रूल यूज कर सकते हो आप लोग इसके लिए, है ना। आर की डायरेक्शन में फिंगर्स को रखना, एफ की डायरेक्शन में घुमाना। जैसे आर की डायरेक्शन में फिंगर्स को रखा, एफ नीचे है, फिंगर्स को घुमाया, अंगूठा अंदर जा रहा है बेटा, टॉर्क की डायरेक्शन अंदर होगी। टॉर्क एक क्या है, एक्सियल वेक्टर हो जाएगा, तो एक एक्सियल वेक्टर है ये, ठीक है, अलोंग द एक्सिस रहेगी इसकी direction. So it's an axial vector along the direction इसकी, अलोंग द एक्सिस इसकी डायरेक्शन रहती है बेटा। यूजुअली जब आपको इसको कंसीडर करना होता है तो हम ऐसे ले लेते हैं कि भाई एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में अगर बॉडी घूमती है, अगर बॉडी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमती है तो टॉर्क को चाहो तो नेगेटिव ले लो, अगर बॉडी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है तो चाहो तो टॉर्क को, अच्छा सॉरी उल्टा लिख दिया क्या मैंने, देखो बॉडी अगर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रही है तो हमने फिंगर्स को ऐसे घुमाया, टॉर्क बाहर आ रहे हैं तो हम पॉजिटिव ले लेते हैं। अगर बॉडी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमती है तो उस केस में टॉर्क को हम लोग नेगेटिव लेते हैं। ये टॉर्क के लिए होके फाइंड होगी सारी बातें, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को आप चाहो तो पॉजिटिव ले लो, क्लॉकवाइज डायरेक्शन को आप चाहो तो नेगेटिव ले लो, जो आपकी इच्छा श्रद्धा है भाई, मैं इसमें रोक टोक नहीं करूंगा। डायरेक्शन लेना तो आपके हाथ में है कि आप कौन सी साइड पॉजिटिव और कौन सी साइड नेगेटिव लेते हो, वो सब आपके ऊपर है, तो इसके लिए आपको कभी रोका नहीं जाएगा, चिंता बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। तो टॉर्क की बातें समझ आती है, आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about the angular momentum. Linear motion में हमारे पास लीनियर मोमेंटम था बेटा। लीनियर मोमेंटम में हमने बोला था it is nothing but P. Linear momentum को हमने क्या बोला था कि सर पहली बात तो इसको पी से डिनोट करते हैं और ये होता है मास इंटू वेलोसिटी।
तो ये सिर्फ उस बॉडी के लिए था जो सीधी सीधी चल रही थी। एक एम मास की बॉडी जो कि वी वेलोसिटी से चल रही थी, उसका मोमेंटम mv होता था। अगर कोई बॉडी घूम रही है, है ना, जैसे इस बच्चे ने इस पत्थर को पकड़ के ऐसे घुमा रहा है, तो ये बॉडी क्या है, रोटेशन मोशन में है। इस केस में बॉडी का एंगुलर मोमेंटम क्या होता है बेटा? एंगुलर मोमेंटम होता है m v into r. Angular momentum क्या हो जाएगा? M v into r. ये किसके लिए होता है? पार्टिकल के लिए। अगर एक पार्टिकल गोल गोल घूम रहा है तो उसके लिए एंगुलर मोमेंटम हो जाएगा M V R, discrete particle के लिए। लेकिन वहीं अगर एक रिजिड बॉडी आ जाए मेरे पास, वो किसके लिए? डिस्क्रीट पार्टिकल के लिए। और अभी एक रिजिड बॉडी मेरे पास आ जाए तो उसके लिए एंगुलर मोमेंटम होता है बेटा I omega, where I is the moment of inertia, omega is the angular speed. ठीक है, तो अंतर समझना, अगर एक डिस्क्रीट पार्टिकल आ जाए मेरे पास, अगर मेरे पास कौन आ जाए एक डिस्क्रीट पार्टिकल, तो बेटा डिस्क्रीट पार्टिकल के लिए आपको एंगुलर मोमेंट, मोमेंटम का जो फॉर्मूला लगाना है वो एमवीआर लगाना है। अगर आपके पास एक रिजिड बॉडी आ जाए तो एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला आई इंटू ओमेगा लगाना है। अब रिजिड बॉडी में डिपेंड करता है क्या हो सकता है, स्फेयर होगा, सिलेंडर होगा, डिस्क होगी, रिंग होगी, कुछ भी हो, हम उसके हिसाब से सॉल्व करते हैं क्योंकि हर एक के लिए मुझे मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना आता है। ठीक है, तो बस इतना सा बात है, ध्यान रखना, यही आपके काम आएगा। वेक्टर होती है सारी बातें, हाँ बिल्कुल वेक्टर तो होती है, है ना, तो उसके हिसाब से हम इसको डिफाइन करेंगे। लिख लो इसको, फिर आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलो बहुत बढ़िया। इसके बाद हम बात करते हैं रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी की। बेटा जब भी कोई बॉडी लीनियर मोशन करती है तो उसके पास होती है काइनेटिक एनर्जी, है ना। तो उस काइनेटिक एनर्जी को हम लिख देते हैं हाफ एम वी स्क्वायर, क्योंकि बॉडी का मास होता था एम और बॉडी मूव करती थी वी वेलोसिटी से। बेटा अगर किसी बॉडी का मास एम है और वो वी वेलोसिटी से मूव कर रही है तो half m v square kinetic energy होता था। बेटा अगर वो कोई भी body, this is the axis, and अगर कोई बॉडी मान लो ऐसे इस एक्सिस के बाद रोटेट कर रही है ओमेगा से, तो बेटा वेलोसिटी की जगह एंगुलर वेलोसिटी आ गई। बॉडी के मास की जगह अब हम कंसीडर करते हैं इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, हाफ मास की जगह मोमेंट ऑफ इनर्शिया, वेलोसिटी की जगह एंगुलर वेलोसिटी। तो ये लो भाई, कोई भी बॉडी अगर रोटेशन कर रही है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी half I omega square. Body कौन सी है वो हमें नहीं पता, बट वो हमें बताएगा कि वो हॉलो स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर है, डिस्क है या क्या है, उसके हिसाब से हम इसको सॉल्व कर लेंगे फिर। तो अगर कोई भी बॉडी रोटेशन करती है तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी थी half I omega square. Derivation काम का नहीं है तो उस पर नहीं जाना है, एनालॉजी से समझ लीजिए, लीनियर मोशन के लिए, रोटेशन मोशन के लिए। ठीक है, लिख लो इसको भी, हो गया। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। Now let's talk about the rolling motion. बेटा जब भी मैं बोलूं रोलिंग मोशन तो रोलिंग मोशन में रोटेशन और ट्रांसलेशन दोनों होते हैं ना। रोलिंग मोशन में रोटेशन मोशन भी होता है और साथ ही साथ ट्रांसलेशन मोशन भी होता है।
तो रोटेशन और ट्रांसलेशन मोशन, ट्रांसलेशन मतलब लीनियर मोशन है ना, ट्रांसलेशन मतलब सीधा चलना, रोटेशन मतलब गोल गोल घूमना। तो रोलिंग में बॉडी गोल भी घूमती है और सीधा भी चलती है, जैसे टायर होता है गाड़ी का, गोल भी घूमता है और आगे भी चलता है। तो टायर का जो मोशन है वो क्या है, रोलिंग है। तुमने फुटबॉल को किक मारी तो फुटबॉल को देखा है, गोल भी घूमती है आगे भी जाती है, तो फुटबॉल का मोशन क्या हो गया, रोलिंग मोशन हो गया। तो बेटा अगर कोई बॉडी परफॉर्म करती है ट्रांसलेटरी मोशन और साथ ही साथ रोटेशन मोशन, तो इसको कहते हैं rolling motion. Example motion of a football है ना, या फिर टायर का जो मोशन होता है। तो बेटा यहां पे मैं रोलिंग मोशन को समझा रहा हूं। This is the case of a rolling motion. ध्यान से देखना सभी लोग, ये रोलिंग मोशन के केस है। लेकिन रोलिंग मोशन आया कहां से? तो आपके पास एक ट्रांसलेशन मोशन बोले तो लीनियर मोशन होता है। बेटा अगर कोई भी बॉडी सीधा सीधा चल रही है तो उसका हर एक पार्टिकल, अगर कोई बॉडी सीधा सीधा चल रही है तो उसका हर एक पार्टिकल बेटा उतनी ही स्पीड से चलेगा। जैसे अगर मैं सीधा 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 आगे चल रहा हूं, आगे चल रहा हूं, आगे चल रहा हूं, आगे चल रहा हूं बेटा, तो मेरा हर बॉडी का पार्ट सेम स्पीड से चल रहा है। अगर मैं आगे जा रहा हूं फाइव मीटर पर सेकंड से, तो मेरे हाथ भी क्या कर रहे हैं, फाइव मीटर पर सेकंड से चल रहे हैं, मेरे पैर भी फाइव मीटर पर सेकंड से चल रहे हैं, मेरा सिर भी फाइव मीटर पर सेकंड से चल रहा है, ठीक है। तो अगर कोई भी बॉडी ट्रांसलेशन मोशन करता है तो उसका हर एक पार्ट जो है वो सेम स्पीड से चल रहा है। अगर कोई बॉडी रोटेट करती है तो डेफिनेटली सी बात है उसका हर एक पार्टिकल सर्कुलर पाथ फॉलो करता है। रोटेशन में बॉडी का हर एक पार्टिकल क्या करता है, सर्कुलर पाथ फॉलो करता है। तो हर एक पार्टिकल की जो लीनियर वेलोसिटी, क्योंकि आप जानते हो सर्कुलर मोशन पढ़ के आ चुके हो, जब भी कोई बॉडी सर्कुलर मोशन करता है तो उसके पास एक होती है वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी। तो हर पार्टिकल के पास एक रोटेशन में, क्योंकि वो सर्कुलर पाथ फॉलो कर रहे हैं, है ना, ये पार्टिकल क्या कर रहे हैं मेरे बच्चे, सर्कुलर पाथ फॉलो कर रहे हैं, तो इनके पास एक और वेलोसिटी होती है which is given by v, which is actually omega r, ठीक है। तो जब कोई भी बॉडी रोटेट करती है तो उसका जो पार्टिकल होता है वो सर्कुलर पाथ फॉलो करता है, और कोई भी पार्टिकल जब सर्कुलर पाथ फॉलो करता है तो किसी पॉइंट पे, किसी पॉइंट पे उसके पास एक वेलोसिटी होती है जो टेंजेंशियल होती थी, याद आया कुछ, और एक एंगुलर वेलोसिटी होती थी। अगर ये पार्टिकल का जो रेडियस है वो आर हो जाएगा तो v equals to omega r का रिलेशन लगाते थे। तो इन्होंने देखो v equals to omega r, v equals to omega r, इसका v equals to omega r पीछे की तरफ, इसका v equals to omega r इधर की तरफ। <clears throat> समझ आ रही होगी बात अभी आप लोगों को। तो मैं यहां पे कुछ पॉइंट्स मार्क करता हूं, जैसे ऊपर वाला पॉइंट P मार्क किया, इधर वाला पॉइंट Q मार्क किया, नीचे वाला पॉइंट R मार्क किया और एक पॉइंट S मार्क किया और एक सेंटर वाला पॉइंट C। <clears throat> इधर भी पॉइंट P ये रहा, पॉइंट Q ये रहा, पॉइंट R ये रहा, पॉइंट S ये रहा और सेंटर वाला पॉइंट बेटा C जो कि नहीं घूमता है, सेंटर थोड़ी घूमता है कभी, हाँ सेंटर तो फिक्स रहता है। तो बेटा जब इन दोनों को ऐड किया तो आप देख रहे हो यहां पे वेलोसिटी कितनी आ गई, two v naught, v naught plus omega r, है ना, टू मत लगाना, v naught plus omega r या फिर टू वी नॉट लिख दीजिए। बेटा यहां पे वेलोसिटी देखना कितनी आएगी, v naught ओमेगा आर पीछे की तरफ और we not आगे की तरफ। तो बेटा यहां पे we not omega R, यहां पे देखो we not इधर, ओमेगा आर इधर, यहां पे देखो we not इधर, ओमेगा आर नीचे। तो आप इसका रिजल्टेंट वगैरह फाइंड कर सकते हैं बेटा, आप इसका क्या कर सकते हैं, रिजल्टेंट वगैरह फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पे हर पॉइंट पे वेलोसिटी निकालनी है, तो ये पूरा प्रोसेस होता है निकालने का। अब इसमें कंडीशन और लगाते बेटा, एक कंडीशन लगती है इसमें प्योर रोलिंग की। तो प्योर रोलिंग आगे है तो ठीक है, नहीं तो मैं बताता हूं। हाँ बिल्कुल है सर। प्योर रोलिंग की केस क्या बोलता है कि जब भी कोई बॉडी प्योर रोलिंग करती है, प्योर रोलिंग मतलब उसमें फिसलन नहीं है। जैसे बारिश के टाइम पे आपने देखा होगा गाड़ी को जब तुम स्पीड में बढ़ाते हो आगे, बरसात वगैरह होती है तो गाड़ी को जैसे आप स्पीड में बढ़ाते हो तो पहले ना चलने से पहले उसका टायर फिसलता है थोड़ा सा, है ना। हाँ, तो जब प्योर रोलिंग बोला है तो नो फिसलन, है ना, नो स्लिपिंग बेटा। यहां पे कोई भी यहां पे स्लिपिंग नहीं होगी, गाड़ी का टायर बिल्कुल भी नहीं फिसलेगा, बिल्कुल सड़क से चिपक के चलेगा। सड़क से जब भी कोई टायर चिपक के चलता है तो ये जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट होता है ना वो रेस्ट पे रहता है बेटा। पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो होता है ना उसका कोई भी मोशन नहीं होगा। मतलब कि अगर कोई भी टायर, अगर कोई भी व्हील सड़क के साथ चिपक के चल रहा है तो उसमें क्या होगा, यहां पे एक व्हील बना है, अगर ये व्हील सड़क के साथ चिपक के चलना चाहता है तो ये दोनों पॉइंट का कोई रिलेटिव मोशन नहीं होना चाहिए। अगर तुम ही सोचो, अगर इन दोनों पॉइंट्स का, कौन सा पॉइंट, ये पॉइंट P और ये पॉइंट G, पॉइंट P और G का कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं होना चाहिए। अगर इनका रिलेटिव मोशन हो गया, पॉइंट P अगर G के रेस्पेक्ट में पीछे चला गया, हाय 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 क्या हो गया ये, पॉइंट P अगर G के रेस्पेक्ट में पीछे चला गया तो यहां हो गया रिलेटिव मोशन। बेटा अगर पॉइंट P G के रेस्पेक्ट में पीछे जाता है मतलब टायर फिसला है, यहां पे टायर फिसला है, आगे नहीं बढ़ पाया हो, वो आगे तभी बढ़ेगा जब G वाला पॉइंट P वाले को पकड़ के रखेगा। सोचना ये बात को, G वाला पॉइंट अगर P को पकड़ के रखेगा तो टायर घूमने से आगे बढ़ता है, लेकिन अगर P और G के बीच में रिलेटिव मोशन हो गया, P और G के बीच में रिलेटिव मोशन हो गया तो टायर घूमता रहेगा यहीं पे ही, आगे नहीं जा पाएगा। P और G में कोई रिलेटिव मोशन नहीं होना चाहिए, यानी P और G आपस में एक साथ चिपके हुए होने चाहिए। अगर ये चिपके होंगे तो जैसे टायर घूमेगा वो आगे बढ़ेगा, समझ गए। हम लिखते हैं प्योर रोलिंग जिसमें नो स्लिपिंग होता है, उसमें बोलते हैं यहां पे P और G का कोई भी रिलेटिव मोशन नहीं होना चाहिए बेटा। अगर P और G का रिलेटिव मोशन नहीं होना चाहिए तो जो वेलोसिटी पॉइंट P पे है वही वेलोसिटी Velocity of point P with respect to ground should be zero. बेटा velocity of point P minus velocity of ground should be zero. That means velocity of point और velocity of ground को बराबर होना पड़ेगा, तभी कोई रिलेटिव मोशन नहीं होती। नो रिलेटिव मोशन मतलब velocity of point with respect to ground should be zero, तो velocity of point should be equal to velocity of ground. बेटा ग्राउंड तो रेस्ट पे रहता है, ग्राउंड हमेशा रेस्ट पे है ना, तो यहां पे वेलोसिटी ऑफ ग्राउंड तो ऑलवेज जीरो, तो यहां से वेलोसिटी ऑफ पॉइंट जो है जीरो होना चाहिए। पी पॉइंट पे आप जानते हो क्या वेलोसिटी मिली थी, आगे की तरफ मिली थी सर v, और पीछे की तरफ मिली थी ओमेगा आर। आगे की तरफ मिली थी v और पीछे की तरफ मिली थी ओमेगा आर। तो वीपी में v minus omega r should be zero, यानी कि v equals to omega r। बेटा प्योर रोलिंग की कंडीशन है ये, this is the condition for the pure rolling, कि v जो है ओमेगा आर के बराबर होना चाहिए तो ही प्योर रोलिंग होती है, ठीक है। तो प्योर रोलिंग की कंडीशन है कि v ओमेगा आर के बराबर होनी चाहिए। चलिए भाई इतनी सी बातें हैं प्योर रोलिंग के लिए, लिख लीजिए इसको, लिखना चाहते हैं तो हो गया। चलो भाई बहुत बढ़िया। सो काइनेटिक एनर्जी रोलिंग के केस में क्या होगी मेरे बच्चे? रोलिंग के केस में अगर मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करूं तो रोलिंग में पहली बात तो समझना है हो क्या क्या रहा है। तो सर रोलिंग में होता है ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन, तो ट्रांसलेशन प्लस रोटेशन मेरे बच्चे ट्रांसलेशन में हाफ एम वी स्क्वायर वाली वेलोसिटी आती है, रोटेशन में हाफ आई ओमेगा स्क्वायर आता है। तो सेंटर ऑफ मास के पास जो वेलोसिटी होगी हर पार्टिकल के पास वही वेलोसिटी होती है, जानते हो ना? सेंटर के पास जो वेलोसिटी हर पॉइंट के पास वही वेलोसिटी होती है। ये बात नई नहीं है जो कि तुम पहली बार सुन रहे हो, पहले भी सुन चुके हो ये सारी बातें। जो वेलोसिटी सेंटर के पास हर पॉइंट के पास वही वेलोसिटी होती है। तो जब ये ट्रांसलेशन कर रहा है तो उसके पास kinetic energy half m v square, साथ ही साथ ये बॉडी रोटेट भी करती है तो इनके पास और भी कोई वेलोसिटी होगी, हाँ बिल्कुल होगी, omega r, omega r, omega r, इसके पास ओमेगा आर नीचे होगी, इसके पास इधर होगी, इसकी इधर होगी, इसकी इधर होगी, इसकी इधर होगी, इसकी इधर, इसकी इधर होगी ओमेगा आर, इसकी इधर की तरफ ओमेगा आर, है ना। तो यहां पे रोटेशन हो रहा है तो उसका half I omega square. Body क्या है वो बताएगा आपको, क्या वो सॉलिड स्फीयर है, हॉलो स्फीयर है, रिंग है, डिस्क है, ये सारी बातों की चिंता तुम्हें नहीं करनी, ये आई के लिए वैल्यू वो तुम्हें देगा। सो, तो case of rolling motion, in case of rolling motion यहां पे आप देख सकते हो काइनेटिक एनर्जी जो बनती है, rotation kinetic energy plus translation kinetic energy बनती है। तो इतनी सी बातें हैं जो आपको लिखनी है, फटाफट से नोट कर लीजिए इसको ताकि हम आगे बढ़ सके। फिर किया नोट सभी ने?
बढ़े आगे, चलो भाई। अब इंक्लाइन प्लेन पे आपने ट्रांसलेशन मोशन पढ़ा हुआ है, एक बॉडी ऊपर से फिसल के आती है तो आपको पता है नीचे की तरफ एक फोर्स mg लगता था। If this was the angle of inclination, तो एक फोर्स यहां mg cos theta के नाम से लगता है, एक फोर्स यहां पे mg sin theta के नाम से लगता। याद करो, पुरानी बातें हैं, भूल गए होंगे तुम लोग। यहां पे सिर्फ ट्रांसलेशन मोशन होता था बेटा, यहां पे ट्रांसलेशन मोशन होता था, बॉडी फिसल के नीचे आती थी। लेकिन अगर यही बात मैं ऊपर से बॉल को छोड़ दूं तो बॉल क्या करेगी, गोल गोल घूमेगी, नीचे आएगी, रोलिंग मोशन हो रहा है। तो बेटा रोलिंग मोशन अगर मैं इंक्लाइन प्लेन पे कराना चाहता हूं तो क्या होगा यहां पे? कुछ नहीं सर, वही सारी बातें, एक्सेलरेशन जो नीचे की तरफ जी साइन थीटा लगना है, है ना। तो इनको आप इंडिविजुअली भी सॉल्व कर सकते हो। तो यहां पे आप देख सकते हैं बॉल पे एक नीचे की तरफ एक्सेलरेशन जी साइन थीटा लगेगा, बाकी घूम रहा है तो उसकी अपनी अलग से कहानी लगेगी, है ना। तो ऐसे केसेस में बेटा v equals to omega r की कंडीशन भी लगेगी फिर आपकी, ठीक है। तो ऐसे केसेस में वो आपसे कुछ बेसिक से पॉइंट्स पूछता है, जैसे कि लोएस्ट पॉइंट पे जब ये बॉल पहुंच जाएगी तो कितनी वेलोसिटी होगी उसकी, बताइए। तो वेलोसिटी होगी under root of two g h divided by one plus k square by r square. बेटा ये के क्या है? K is the radius of gyration. क्या होता है सर ये रेडियस ऑफ गायरेशन? मान लीजिए आपके पास कोई रैंडम बॉडी है, ठीक है, एंड ये कोई इसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है। मान लीजिए आपके पास कोई रैंडम बॉडी है और ये उसका एक्सिस ऑफ रोटेशन है बेटा। अब इस पूरी बॉडी का सेंटर ऑफ मास मान लीजिए यहां पे आ रहा है, तो आपने पूरी बॉडी का मास यहां कंसंट्रेट किया, तो एक्सिस से सेंटर ऑफ मास का कुछ डिस्टेंस बनेगा, एक्सिस से सेंटर ऑफ मास का कोई डिस्टेंस बनेगा। पूरी बॉडी का मास अगर कैपिटल एम था तो पूरा कैपिटल एम यहां पे आ चुका है। अब इसको जब हम डिफाइन करते हैं तो एक बात का बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया कभी चेंज नहीं होना चाहिए। ऑब्वियस ही बात है, पूरी बॉडी का सेंटर ऑफ मास यहां, मतलब पूरी बॉडी का मास यहां पे कंसंट्रेट है। अगर मैंने पूरी बॉडी की जगह यहां पे एक पॉइंट मास बना दिया तो भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेम रहना चाहिए जैसा पहले था। हाँ सर बिल्कुल। तो ऐसे केस में सेंटर ऑफ मास से एक्सिस ऑफ रोटेशन की जो डिस्टेंस होती है उसको हम रेडियस ऑफ गायरेशन ले लेते हैं, एंड रिलेशन बनता है I equals to m k square का, I equals to m k square का। बेटा के यहाँ पे रेडियस ऑफ गायरेशन होता है। जब आपको डिस्टेंस नहीं पता सेंटर ऑफ मास की एक्सिस से, तो आपने क्या किया, रेडियस ऑफ गायरेशन का कॉन्सेप्ट लगाया, I equals to m k square, general formula बन जाता है फिर ये। तो यहाँ पे के रेडियस ऑफ गायरेशन है, r is the radius of the ball, ठीक है। तो velocity at the lowest point is under root of two g h divide by one plus k square by r square. वैसे वो आपसे पूछता है what will be the acceleration in case of this motion बेटा, तो एक्सेलरेशन है g sin theta upon one plus k square by r square. आप देख रहे हो बेटा वो सारे फॉर्मूले हम पहले भी लगाते थे, पहले भी आप लिखते थे v equals to under root of two g h लिखते थे, पहले भी आप एक लिखते थे acceleration equals to g sin theta लिखते थे। आज एक नई चीज साथ में जोड़ दी है बेटा, वो है one plus k square by r square, one plus k square by r square, बस।
बेटा time of descent, time of descent आप लिखते हो one by sine theta under root of two h by g one plus k square by r square. So ये टाइम ऑफ डिसेंट का फॉर्मूला भी बनता है। डेरिवेशन कहां से आए नहीं है जरूरत ये सब जानने की, अभी कोई नहीं पूछेगा, बस आपको ये वेलोसिटी, एक्सेलरेशन और टाइम ऑफ डिसेंट का फॉर्मूला पता होना चाहिए था। लिख लो भाई इसको, लिख लीजिए, तीनों फॉर्मूले लिख लीजिए, ठीक है। तो it is the case of a rolling motion on incline plane. Incline plane पे रोलिंग मोशन की बातें कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। चलिए भाई बहुत बढ़िया, यहां तक तो सारी बातें लिख दी थी। फिर हम आगे बढ़ते हैं and let's see some questions based on the this complete rotation chapter. कुछ सवाल जो कि रोटेशन से हमसे पूछे जाते हैं। पहला सवाल जैसा कि हमसे बोला गया, पेन पेपर लेके तैयार बैठो बिल्कुल, है ना। Three rings each of mass P Q are arranged as shown in figure. बेटा यहाँ पे आप देख रहे हो तीन रिंग्स है, हर एक का मास जो है वो पी एंड क्यू है, जैसा कि आपको दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। The moment of inertia of the arrangement about the Y Y dash, ये रहा वाई वाई डैश एक्सिस, इसके बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताना है आपको। बेटा ये इसका मास पी, इसका मास पी, इसका मास क्यू। ओह अच्छा, पी मास है, क्यू रेडियस है, ठीक है। P is the mass, Q is the radius. Hmm, क्या क्या करें अब इसको? मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। पहले वाले को देखो बेटा, पहले वाले को देखो, पहले वाले के सेंटर से नहीं साइड से पास हो रहा है एक्सिस। तो सेंटर से अगर कोई एक्सिस पास होता है, ये क्या है, रिंग है सर। रिंग के अलोंग द डायमीटर अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालूं तो it will be M R square by two. तो इस एक्सिस के अबाउट I के अबाउट I dash के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा M R square by two plus M R square, it's three by two M R square. ये किसके लिए हुआ? पहली वाली रिंग के लिए हुआ। ये काम दूसरी वाली के लिए भी होगा क्योंकि दूसरी वाली यहां चिपकी हुई आगे, तो दूसरी वाली के लिए भी सेम बनेगा बेटा। I dash पहली वाली के लिए, I dash दूसरी वाली के लिए, it's three by two M R square. और तीसरी वाली रिंग के सेंटर से पास हो रहा है बेटा, तीसरी वाली रिंग के अगर सेंटर से पास हो रही है, so I three will be M R square by two. So तीन तीन छह एक सात, seven by two M R square, यहां पे आई थिंक ए ऑप्शन मिल रहा है। सो बेटा net moment of inertia is given by I one dash plus I two dash plus I three, seven by two M R square. बेटा मास की जगह आपको पी लिखना है और रेडियस की जगह क्यू लिखना है, तो seven by two P Q square. मिल गया आंसर। पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगाया मेरे बच्चे, सेंटर से हमें जानते हैं कि moment of inertia M R square by two होता है।
अलोंग द डायमीटर था, है ना, अलोंग द डायमीटर था, डायमीटर के along moment of inertia M R square by two होता है रिंग के केस में। आपने जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना सीखा था वो इसके अबाउट था, ऐसे इसके अबाउट एम आर स्क्वायर होता है। इसके अबाउट कितना होता है, इसके अबाउट होता है बेटा M R square by two. ये वाली बात आपको पता होनी चाहिए। परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम से ये वाली बात मैं बहुत अच्छे से जानता हूं कि अगर कोई एक्सिस है जो कि रिंग के परपेंडिकुलर है तो M R square, along the diameter है तो M R square by two. ये भी अलोंग द डायमीटर था M R square by two. I dash three by two M R square by using the parallel axis theorem. लिख लीजिए जल्दी से इसको, लिख लिया सभी ने। आगे बढ़े, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल हमसे कहता है moment of inertia of a thin square plate ABCD of uniform thickness about an axis passing through its center and perpendicular to its plate will be. बेटा एक ऐसी एक्सिस जो कि सेंटर से पास हो रही है और इस प्लेट के परपेंडिकुलर है, यानी एक ऐसी एक्सिस जो कि ये रही, ये वाली। बेटा इस एक्सिस जो मेरे हाथ के अलोंग है, इसके बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया बता पाओगे आप लोग? मैं तो बता दूंगा सर, मैं तो बता दूंगा, मैं तो बता दूंगा, बता दूंगा, बिल्कुल बता दूंगा सर मैं, है ना। हाँ भाई क्या बोलते हो फिर तुम लोग? About an axis which is perpendicular to this, so I think I जो बनेगा it will be your I1 plus I2, it will be your I1 plus I2। सोचो जरा, I3 I4 along the diagonal है, I3 I4 along the diagonal है, तो वो भी बन सकता है, मैं मना नहीं कर रहा हूं। I is also equals to I3 plus I4, but आपके ऑप्शन में कौन सा वाला है वो देखना जरूरी है। एक ऐसा एक्सिस जो कि इधर इधर बिल्कुल ऐसे, हाँ ऐसे, एक ऐसा एक्सिस जो कि इसके परपेंडिकुलर है और सेंटर से पास हो रहा है, what will be the moment of inertia? मेरे को यहां पे I1, I2, I3, I4 दिख रहे हैं। I1 प्लस I2 हो सकता है, हाँ सर हो सकता है, क्योंकि I1 और I2 परपेंडिकुलर है, समझ लो। I1 वाली एक्सिस परपेंडिकुलर है I2 वाली एक्सिस के, तो इसके लिए ये वाला फॉर्मूला लग सकता है। सिमिलरली I3 वाला एक्सिस परपेंडिकुलर है I4 वाले एक्सिस के लिए, उसके लिए ये फॉर्मूला लग सकता है। तो अगर आप एक ऐसी एक्सिस देख रहे हो जो कि सेंटर से पास होगी और परपेंडिकुलर होगी, उसके लिए दोनों फॉर्मूले बिल्कुल वैलिड है। आपके ऑप्शन में कौन सा दिख रहा है? पहला वाला दिख रहा है, तो ये आपका बिल्कुल सही रहेगा बेटा, ये ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। As by the name perpendicular axis theorem, आप ये चीज I1 और I4 के लिए नहीं लगा सकते क्योंकि I1 I4 के बीच में एंगल है। I1 is not perpendicular to I4, है ना, समझ रहे हो ना बात को? हाँ, तो ये जो एक्सिस I1 वाला है वो I4 के परपेंडिकुलर नहीं है, ये उन्हीं के लिए लगता है जो परपेंडिकुलर होते हैं। I1 वाला I2 के साथ परपेंडिकुलर है, I3 वाला I4 के साथ परपेंडिकुलर है, तो उन्हीं का कॉम्बिनेशन बनाना, ऐसे नहीं किसी का भी उठा के कॉम्बिनेशन बना लो, ठीक है।
ठीक है भाई, लिख लिया सभी ने। बढ़े अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्ड हमसे बोलता है, in the following figure R1 and R2 are 5 centimetre and 30 centimetre respectively. If the moment of inertia, if the moment of inertia of the wheel is 5100 kg meter square, then the angular acceleration बेटा। सो मोमेंट ऑफ इनर्शिया दे रखा है, एंगुलर एक्सेलरेशन वो मांग रहा है, क्या मैं बता नहीं सकता हूं? Moment of inertia is 5100 kg meter square and it's asking me for the angular acceleration alpha. बेटा एक रिलेशन होता है टॉर्क का, it is equals to I into alpha. Also torque को लिखते हैं आर इंटू एफ, तो यहां से एक रिलेशन होता है R F equals to I alpha. अगर आपको नेट फोर्स पता है तो आप काम कर सकते हो, है ना। जैसे कि मैं बात करूं यहां टॉर्क की, तो या तो मैं नेट टॉर्क निकाल लूं या तो मैं नेट फोर्स निकाल लूं, तो यार ये सारी दिक्कत करेगा आर इंटू एफ करेंगे तो। तो क्यों ना मैं एक काम करूं, नेट टॉर्क निकाल लेता हूं यहां पे सिर्फ, है ना। नेट टॉर्क जो भी होगा वो फाइंड करके इधर इक्वेशन में पुट करूंगा तो अल्फा मुझे मिल जाएगा। किस किस की वजह से टॉर्क मिलेगा? 12 न्यूटन, 9 न्यूटन और 10 न्यूटन की वजह से। ये वाला डिस्टेंस R2 है, ये वाला डिस्टेंस भी R2 है, ये वाला डिस्टेंस R1 हो जाएगा। बेटा टॉर्क ड्यू टू, मैं इनको नंबरिंग कर दूं, ये पहला वाला फोर्स, ये दूसरा वाला फोर्स, ये तीसरा वाला फोर्स। तो टाउ वन निकालने की कोशिश करी, it will be equals to R into F, R two, R two into F. R two कितना है मेरे बच्चे? 30 सेंटीमीटर, तो 30 अपॉन 100, फोर्स कितना है यहाँ पे? 10 न्यूटन का। बेटा 3 न्यूटन मीटर बन जाएगा। टाउ वन जो हो गया 3 न्यूटन मीटर हो गया। फिर हम सेकंड वाले की वजह से टॉर्क निकालते हैं, tau two is also again R F, R two into force है 9, तो वही 30 upon 100 into 9, it comes out be 0 से 0, 2.7 न्यूटन मीटर। फिर यही प्रक्रिया हम तीसरे वाले के लिए भी सॉल्व करेंगे, it is equals to R F, तीसरे वाला फोर्स है 12 का और ये आर वन, तो आर वन कितना है 5 बटा 100 इंटू बारह, ट्वेल्व फाइव सिक्सटी, zero point six newton metre. तीनों टॉर्क आगे बेटा, तीनों फोर्स की वजह से जो टॉर्क थे, पहले की वजह से, दूसरे की वजह से, तीसरे की वजह से, तीनों टॉर्क को ऐड कर दो यहाँ पे। सो आपको जो नेट टॉर्क मिलेगा it is equal to tau one plus tau two plus tau three. Solve this part, तीन प्लस टू पॉइंट सात प्लस जीरो पॉइंट छह, फाइव पॉइंट सेवन, सिक्स पॉइंट वन बनेगा ये। हम्म, टू पॉइंट सेवन, जीरो पॉइंट छह, सात, छह, तेरह, Six point three newton metre. So it will be six point three newton metre. सही है, 6.3 न्यूटन मीटर। 10 10 10 10 10, ठीक है। आर टू, आय हाय हाय, डायरेक्शन नहीं लगाई ना, डायरेक्शन लगाने में गलती कर दी। मैं वही सोच रहा था कट जाएगा ये तो पूरा, डायरेक्शन लगाने में गलती कर दी हम लोगों ने। क्लॉकवाइज डायरेक्शन वाले पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज वाले नेगेटिव, एंटी क्लॉकवाइज ये था माइनस का आएगा, ये प्लस में रहेगा, ये भी प्लस में रहेगा, क्योंकि इनकी वजह से टॉर्क क्लॉकवाइज है। बेटा जिनकी वजह से क्लॉकवाइज है आप उसको या तो पॉजिटिव ले लो या तो नेगेटिव ले लो, आपकी इच्छा श्रद्धा। जिसकी वजह से एंटी क्लॉकवाइज है आप उसको पॉजिटिव ले लो, नेगेटिव ले लो, आपकी इच्छा श्रद्धा। मैंने यहाँ पे उल्टा ले लिया, एंटी क्लॉकवाइज वाले को नेगेटिव ले लिया, क्लॉकवाइज वालों को पॉजिटिव ले लिया। उससे होगा यूँ कि मेरा आंसर पॉजिटिव आ जाएगा। तो three plus two point seven, three plus two point seven minus का 0.6। बेटा चलता है ऐसा, घबरा मत जाना कि सर ये क्या कर रहे हो। मैंने क्या बोला, डायरेक्शन लेना हमारे हाथ में है, हम कोई सी भी डायरेक्शन को पॉजिटिव लें, कोई से को भी नेगेटिव लें, लेकिन हाँ एक बार अगर आपने डिसाइड कर दिया कि ये डायरेक्शन पॉजिटिव है तो आप उसी को फॉलो करो। जैसे मैंने यहाँ पे बोला क्लॉकवाइज को पॉजिटिव ले लो, तो जितने भी क्लॉकवाइज वाले थे सबको पॉजिटिव लिया। मैंने यहाँ पे बोल दिया एंटी क्लॉकवाइज वाले को नेगेटिव ले लो, तो जितने भी एंटी क्लॉकवाइज वाले थे सबको नेगेटिव लिया। तो यहाँ पे सॉल्व किया थ्री, फाइव पॉइंट सेवन माइनस का zero point six, five point seven minus का जीरो पॉइंट सिक्स, वन, यहाँ पे हो जाएगा कितना पांच, so it will be 5.1 newton metre. ये बेटा टॉर्क आ गया, नेट टॉर्क हमारे पास, ये अपने पास क्या आ गया बेटा, नेट टॉर्क आ गया है 5.1 न्यूटन मीटर का। सो, फिर से वही torque equals to I alpha लगाया, तो अल्फा का वैल्यू निकाल लेते हैं यहां से। Torque is equals to I alpha, torque equals to I alpha, तो यहाँ पे 5.1 is equals to 5100 into alpha, point हटाया अपॉन में जीरो आया, यहाँ से यहाँ आ जाएगा, अल्फा का वैल्यू बनेगा 10 की पावर माइनस का 3 radian per second square. Alpha का यूनिट पता है ना, रेडियन पर सेकंड स्क्वायर होता है, तो बस 10 की पावर माइनस का 3 radian per second square. Clear रहेगी बातें सभी को, ये पक्का नोट कर लो जल्दी से। किया नोट सभी ने? इसको भी लिख लो यार, ये भी नोट करो। हो गए अभी सभी का, बहुत बढ़िया। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देख लेते हैं। अगला सवाल हमसे कहता है a ring of diameter 1 metre is rotating with the angular momentum of 10 joule second. For increasing its angular momentum by 50% in 1 second, the required tangential force will be. Angular momentum को 50% बढ़ाना है in 1 second, तो what will be the tangential force, कितने force की requirement पड़ेगी बेटा? As per the question, diameter of the ring is 1 meter, angular momentum initial वाला जो है वो 10 जूल सेकंड है बेटा, और अब हम चाहते हैं कि जो एंगुलर मोमेंटम है वो इंक्रीज हो जाए, तो L final, I want L final to be L initial plus 50 upon 100 into L initial.
So 10 plus 50 upon 100 into 10, so 10 plus 5। तो मैं क्या चाहता हूं कि फाइनल एंगुलर मोमेंटम 15 मिले मुझे, है ना। 50% इंक्रीज किया आपने एक सेकंड में, तो फाइनल वाला आप चाहते हो कितना हो जाए, 15 हो जाए। इनिशियल वाला था 10, फाइनल हो जाए 15। टाइम कितना लगना चाहिए इन सब चीजों में? इन सब चीजों में टाइम लगना चाहिए 1 सेकंड का। तो बेटा जैसा आपने F equals to D P by D T पढ़ा था या फिर F equals to delta P by delta P T पढ़ा था, मेरे बच्चे वैसे ही टॉर्क के लिए भी होता है delta L by delta T. जानते हो ये वाली बातें? अच्छा कोई बात नहीं। टॉर्क को लिखते हैं R into F equals to delta L by delta T. Now from here delta L का जो वैल्यू है वो लिख देता हूं आर एफ इक्वल्स टू 15 माइनस का 10 और कितना टाइम लगा, 1 सेकंड का। तो रेडियस कितना हो जाएगा बेटा, diameter upon 2 into F equals to 5, so 1 by 2 into F equals to 5, so force जो मिलेगा आपको it will be of 10 newton. तो कितने फोर्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी, 10 न्यूटन के फोर्स की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। समझते हो बात को? 50% इंक्रीज किया, इनिशियल वाला 10 था, फाइनल वाला इनिशियल में 50% ऐड करना चाहिए और ज्यादा, तो मैंने सॉल्व किया, इट विल बी ऑफ 15। जैसा हम न्यूटन अंकल के सेकंड लॉ में पढ़ते थे F equals to delta P by delta T, वैसे ही टॉर्क के लिए भी होता है बेटा delta L by delta T. Torque को लिखते हैं R into F equals to delta L by delta T. Time कितना लग रहा था, 1 सेकंड का, डेल्टा एल 15 माइनस 10, फोर्स will be 10 newton. लिख लो इसको जल्दी से, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। किया नोट सभी ने? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, a thin circular ring of mass capital M and radius R is rotating about an axis passing through its center and perpendicular to its plane with a constant angular velocity. Two objects, each of mass m, are attached gently to the opposite end of a diameter of the ring. The ring now rotate with an angular velocity. बेटा क्या बोला गया है, एक रिंग है जिसका मास m है, तो यहां पे एक रिंग बनाई मैंने जिसका रेडियस r है, जिसका मास m है। ये रोटेट कर रहा था अबाउट एन एक्सिस जो कि इसके सेंटर से पास हो रही थी, passing through the end perpendicular to the plane. समझो ऐसी वाली रिंग एक्सिस से पास, सेंटर से पास हो रही है और इसके परपेंडिकुलर भी है बेटा। ये देखो एक ऐसी एक्सिस जो सेंटर से पास हो रही है और इसके प्लेन के परपेंडिकुलर भी है। अगर ऐसी कोई एक्सिस मिलती है तो उसके लिए moment of inertia M R square ही लिखा जाता है मेरे बच्चे, क्योंकि ये रिंग की बात हो रही है और रिंग में एक ऐसा एक्सिस जो कि परपेंडिकुलर है और सेंटर से पास हो रहा है, moment of inertia omega M R square. कितनी एंगुलर स्पीड से घूम रही है, बोला है क्या कुछ इसके विद कांस्टेंट एंगुलर, ठीक है। ऑप्शन से चेक किया, ओमेगा बोला तो इसने हमने कंसीडर कर लिया इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा हो जाएगी, इसकी एंगुलर वेलोसिटी जो हो जाएगी वो ओमेगा हो जाएगी, एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा होगी। अब हुआ यूँ कि आपने क्या किया, दो ऑब्जेक्ट लिए, हर एक का मास स्मॉल एम है और उसको चिपका दिया इसके साथ। तो आपने क्या किया, यहाँ पे अभी भी वही रिंग है अपनी जिसका रेडियस are था, जिसका मास एम था, लेकिन इसके साथ साथ आपने दो मास पार्टिकल्स और चिपका दिया यहाँ पे, इसका मास स्मॉल एम और इसका मास भी स्मॉल एम। अब बताओ कितनी स्पीड से घूमेगा ये। तो बेटा पहले जो इसका moment of inertia M R square था, अभी मास पार्टिकल जुड़ चुके हैं आर डिस्टेंस पे और आर डिस्टेंस पे। So now the moment of inertia will be M R square plus small m r square plus small m r square. So I will be equals to M R square plus two M R square. ठीक है, so it will be capital M R square plus two M R square. बेटा इस केस में एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा डैश ले लेता हूँ मैं, इस केस में एंगुलर वेलोसिटी जो होगा it will be your omega dash. So अगर एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा डैश है तो वो क्या होगी एंगुलर वेलोसिटी, ये बताइए आप। What will be the new angular velocity, कैसे करोगे इसको सॉल्व? हम्म सर यहाँ पे कोई बाहर से फोर्स तो नहीं लगाया ना किसी ने, कोई जबरदस्ती घुमा रहा है इसको, है घूम जा घूम जा घूम जा, कोई जबरदस्ती घुमा रहा है? नहीं घुमा रहा है सर कोई जबरदस्ती। अगर ऐसी बात है तो यहाँ से बाहर में कोई भी नेट एक्सटर्नल टॉर्क नहीं है बेटा। नेट एक्सटर्नल टॉर्क अगर जीरो होता है तो एंगुलर मोमेंटम कांस्टेंट होता है, और यहाँ पे लगता है एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन, जो कहता है इनिशियल एंगुलर मोमेंटम बराबर होगा फाइनल एंगुलर मोमेंटम के। अब एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो आई इंटू ओमेगा भी होता है बेटा, तो यहाँ पे I initial omega initial is equals to I final omega final हो जाएगा। I initial M R square होता है। चलो इसको मैं अगले पेज पे लिखता हूं, अगले पेज पे लिख दूं इसको। हम्म, यहां तो जगह नहीं बनेगी, फिर मजा भी नहीं आएगा। अगले पेज पे लिखते इसको, I initial omega initial is equals to I final omega final M R square into omega is equals to M R square plus two small m r square into omega dash. R square से आर स्क्वायर से आर स्क्वायर मर जाएगा, so m omega is equals to m plus two m omega dash. Omega dash का वैल्यू बनेगा m omega divided by m plus two m. So this is it, this is the final angular velocity जब वो मास पार्टिकल आके चिपक जाते हैं। तो यहाँ पे हमारे आंसर कंप्लीट हो जाता है। देखिए जरा कहाँ मैच करता है ये, ये आई थिंक ये वाला थर्ड फोर्थ ऑप्शन मैच कर रहा है, देख लीजिए। तो this is the final one बेटा, है ना, ये अपना फाइनल आंसर हुआ। नोट कर लीजिए इसको भी जल्दी से।
किया नोट सभी ने? इसको नोट कर लो, हो गया ये भी नोट। चलिए भाई बहुत बढ़िया। सो आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल। Particle performs the uniform circular motion with an angular momentum L. If the frequency of the particle motion is doubled and its kinetic energy half, then what will be the new angular momentum? बेटा यहां पे बोला गया है इनिशियल एंगुलर मोमेंटम L है, फाइनल एंगुलर मोमेंटम बताना है कितना होगा, L डैश जो भी होगा है ना, वो हमें बताना है। बोला गया है कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी अगर K है तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी 2K हो जाएगी बेटा। इनिशियल फ्रीक्वेंसी अगर हमारे पास F है तो फाइनल फ्रीक्वेंसी जो बन जाएगी बेटा वो F बाई टू हो जाएगी। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी को आधा किया है और फ्रीक्वेंसी को डबल किया है, so frequency two times of F हो जाएगी and it will be K by two. चलिए भाई, what will be the new angular momentum? सोचा कुछ इसके लिए? मैंने सोच लिया है, मैं जानता हूं L equals to I omega होता है, ठीक है। अच्छा सर, L तो I omega होता है, काइनेटिक एनर्जी और फ्रीक्वेंसी से कैसे रिलेशन निकालें? Omega can be written as 2 pi into frequency, तो frequency can be written as omega upon 2 pi. लो भाई बहुत बढ़िया, यहां तक तो अभी रुक जाओ, सब्र करो। Kinetic energy can be written as half I omega square, so I can be written as 2 times of kinetic energy by omega का स्क्वायर। ओमेगा की जगह 2 पाई इंटू फ्रीक्वेंसी कर दूं, so 2k divided by four pi square into frequency का स्क्वायर। ठीक है, यहां पे L इक्वल्स टू I की जगह पे 2k बाई ओमेगा का स्क्वायर इंटू ओमेगा, ओमेगा से ओमेगा मर जाएगा, L equals to 2k by omega, so 2k divide by 2 pi into frequency, 2 से 2 मर जाएगा, k अपॉन पाई एफ। लो भाई, क्या मैंने एंगुलर मोमेंटम को काइनेटिक एनर्जी और फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी के फॉर्मेट लिख दिया? L को मैंने काइनेटिक एनर्जी और फ्रीक्वेंसी के फॉर्मेट में लिख दिया है। अब इसको हम क्या करते हैं, काइनेटिक एनर्जी को हाफ करना है, फ्रीक्वेंसी को डबल करना है, so L dash will be K by two dot pi dot two F, L dash will be K by four pi F. बेटा के बाई पाई एफ तो एल इनिशियल था, L dash will be L by four. मिल गया आंसर? डी ऑप्शन आ रहा है, देख लीजिए एक बार इसको। So D option is absolutely correct here, it's L by four. ठीक है, कुछ नहीं कर रहे हैं हम, सिर्फ वहां से चीजों को एलिमिनेट कर रहे हैं।
समझ आती है बातें सभी को? बढ़ सकते हैं अगले सवाल की ओर। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवन हमसे कहता है, a ball rolls without slipping, the radius of gyration of the ball about an axis passing through its center of mass is k. If the radius of the ball is r, then the fraction of total energy. बेटा रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का फ्रैक्शन मांग रहा है with the total energy. Rotation kinetic energy का, रोटेशनल एनर्जी का वो फ्रैक्शन मांग रहा है विद द टोटल एनर्जी, ठीक है। बता पाओगे वो क्या मांग रहा है? वो फ्रैक्शन ऑफ टोटल एनर्जी मांग रहा है रोटेशनल एनर्जी का, ठीक है, energy with respect to rotation energy, ठीक है। हम्म, तो कैसे करें सर इसको? हाँ देखो भाई, अगर एक बॉल जो कि रोल कर रही है विदाउट स्लिपिंग, तो पहली बात तो v equals to omega r हो गया, बहुत अच्छी बात है, सब प्योर रोलिंग की बात चली है। तो यहाँ पे जब मैं काइनेटिक एनर्जी की बात करता हूँ टोटल की, है ना, तो total energy kinetic energy total में तो काइनेटिक एनर्जी रोटेशन वाला भी आता है प्लस काइनेटिक एनर्जी ट्रांसलेशन वाला भी आता है यहाँ पे। So half I omega square plus half m v square, v equals to omega r हम लिख सकते हैं, तो half I omega square plus half m r square omega square, it's your total energy बेटा। बेटा इस बार क्वेश्चन में आपको रेडियस ऑफ गायरेशन दे दिया है, रेडियस ऑफ गायरेशन दिया होता है तो I equals to m k square होता है बेटा। रेडियस ऑफ गायरेशन अगर दे दिया है तो I equals to m k square होता है। So total energy equals to half m k square omega square plus half m omega square r square. बेटा half m omega square common ले लीजिए, एम ओमेगा स्क्वायर कॉमन आ गया, it will be k square plus r square. Total energy है ये वाली, बट मुझे टोटल एनर्जी नहीं चाहिए, मुझे फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी चाहिए बेटा। तो फ्रैक्शन ऑफ एनर्जी निकालने के लिए मैं रोटेशन एनर्जी पे भी जाता हूं, तो रोटेशन एनर्जी जो होती है half I omega square, half m omega square k square. तो अब फ्रैक्शन निकालिए रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी का और टोटल एनर्जी का, तो it will be half m omega square k square divide by half m omega square k square plus r square. बेटा यहां से हाफ एम ओमेगा स्क्वायर से हाफ एम ओमेगा स्क्वायर मरेगा and your answer will be C. आपको क्या करना है, फ्रैक्शन निकालना है, rotation energy upon total energy का फ्रैक्शन निकालना है आपको। रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी और टोटल एनर्जी का फ्रैक्शन निकालना था, तो वो रही रोटेशन, वो रही टोटल, पुट करिए, देखिए C will be the final answer for this. So यहाँ पे अपना क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट होता है, जल्दी से इसको नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अगले सवाल।
किया नोट सभी ने? बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल हमसे बोलता है, A solid cylinder of mass m and the radius r starts rolling down an inclined plane having the inclination theta. Friction is enough to prevent the slipping. Find the speed of its center of mass when its center of mass has fallen the height h. Hmm. What will be the speed? What will be the speed? Speed, speed. यार अभी मैंने स्पीड का फॉर्मूला बताया था तुम्हें, वो बोला था under root of two G H divide by one plus K square by R square था। क्या इसमें कोई गुनाह था क्या ऐसा लिखना है? मैंने जब स्पीड का तुम्हें फॉर्मूला बताया था कि जब वो नीचे पहुंच जाता है तो इतनी स्पीड होती है, इस टाइम पे वो एच हाइट नीचे आया, एच हाइट नीचे आने पे ये स्पीड होगी। लेकिन अभी तक आपको ये नहीं पता था बॉडी रोटेट किस एक्सिस के अबाउट कर रही थी, इसलिए आपने यहां पे रेडियस ऑफ गायरेशन को लिखा था। अभी तक आप ये नहीं जानते थे कि बॉडी किस एक्सिस के अबाउट रोटेट कर रही है, इसलिए आपने के लिखा था। आज आप जानते हो कि बॉडी जो है वो किस एक्सिस के अबाउट रोट कर, रोटेट कर रही है बेटा। पहली बात तो बॉडी है सॉलिड सिलेंडर जिसका मास m है, रोल कर रहा है सॉलिड सिलेंडर, हाय हाय हाय, सॉलिड सिलेंडर जो कि रोल कर रहा है ऐसे, मतलब ये रही एक्सिस सेंटर से पास होती हुई। भाई साइड सामने से अगर देखो तो सॉलिड सिलेंडर एक डिस्क की तरह दिखता है, एक डिस्क की तरह दिखता है, तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया मेरे बच्चे M R square by two हो जाता है। अगर मैं इसको एम के स्क्वायर से कंपेयर कर दूं तो it will be M R square by two, और यहां पे एम से एम मरता है तो के स्क्वायर की जगह आर स्क्वायर बाई टू लिखूंगा। फिर के स्क्वायर की जगह मेरे बच्चे क्या आएगा यहां पे, आर स्क्वायर बाई टू। आओ जरा देखें, under root of two G H divide by one plus K square की जगह R square by two into R square. R square से आर स्क्वायर मर जाएगा, under root of two G H upon one plus one by two, three by two. Upon के अपॉन वाली चीजें ऊपर जाती है, it will be under root of four G H divide by three. देखो तो मैच कर रहा है कुछ, this is the speed. अभी तक आप ये नहीं जानते बॉडी क्या है, बॉडी का एक्सिस कौन सा वाला था, लेकिन अब जब आप जानते हो कि बॉडी यहां पे सॉलिड सिलेंडर है तो ये जो रेडियस ऑफ गायरेशन है इसको आप इधर ऐसे ऐसे चेंज करो फिर, ठीक है, लिख लीजिए इसको भी। समझते हो ना सारी बातें। बढ़े अगले सवाल की ओर। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर नाइन हमसे बोलता है, a hollow sphere having the mass of m lies on a rough horizontal plane. When a particle of mass m traveling with the speed v collide it sticks with it, है ना बेटा। क्या हुआ, एक hollow sphere था जिसका मास m था, वो एक रफ हॉरिजॉन्टल प्लेन पे रखा हुआ था। So I am having this hollow sphere जो कि एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रखा हुआ है, और एक पार्टिकल जिसका मास m है travelling with the speed v collide and stick with it. If the line of motion of the particle is at height h above the centre, बेटा ये रहा सेंटर, और पार्टिकल का जो लाइन ऑफ एक्शन था, मतलब पार्टिकल जिस लाइन पे चल रहा था, पार्टिकल का जो लाइन ऑफ एक्शन था यानी पार्टिकल जिस लाइन पे चल रहा था वो सेंटर से एच हाइट ऊपर था, ये बात उन्होंने क्वेश्चन में बोली है। तो पार्टिकल का मास स्मॉल एम ले लिया और ये मास यहां पे आके टकराएगा और अब ये इसके साथ चिपक के साथ में चलेगा, ठीक है। तो क्या करें सर, चलो एक फाइनल वाला डायग्राम भी बना देता हूं, फाइनल वाला डायग्राम भी सुन लो एक बार, है ना। फाइनली हुआ यूं कि ये मास यहां पे चिपक गया और अब ये मूव करने लगा we dash velocity से, साथ ही साथ घूमेगा भी सही, है ना। ऑब्वियसली बात है रोलिंग भी होनी है इनकी, ठीक है बेटा। यहां पे अगर मैं एक बार मोमेंटम, क्योंकि देखो ट्रांसलेशन भी है रोटेशन भी है, है ना, ट्रांसलेशन भी है रोटेशन भी है, तो एक बार ट्रांसलेशन का भी लिए भी हम मोमेंटम कंजर्वेशन लगाते हैं और एक बार रोटेशन के लिए भी मोमेंटम कंजर्वेशन लगाते हैं। तो सबसे पहले मैं लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन की बात कर लेता हूं। सबसे पहले बात हम लीनियर मोमेंटम कंजर्वेशन की बात करते हैं, जो कहता है इनिशियल लीनियर मोमेंटम बराबर फाइनल मोमेंटम होता है बेटा। इनिशियल मोमेंटम है एम वी बराबर हो जाएगा फाइनल मोमेंटम के small m plus capital M V dash के। सो यहां से we dash का जो वैल्यू बनेगा it will be M V divide by small m plus capital M. यहां तक तो सब बढ़िया चल रहा था, क्योंकि देखो यार ऑब्वियसली बात है जब कोई भी बॉडी रोलिंग करती है तो मैंने बोला सेंटर ऑफ मास जिस वेलोसिटी से चलता है उसका हर पार्टिकल उतनी वेलोसिटी से आगे बढ़ता है। अब ये वाला मास होगा ये भी we dash से आगे बढ़ेगा, ठीक है। तो लीनियर मोमेंटम से तो हमने ये वाली बातें प्रूव कर दी। अब हम बात करेंगे एंगुलर मोमेंटम की। अब हम बात करते हैं एंगुलर मोमेंटम की। तो बेटा एंगुलर मोमेंटम इनिशियल वाला जो हो जाएगा it will be your M V H. खुद ही सोचो ना, सेंटर के अबाउट देख रहे हैं, सेंटर के अबाउट, सेंटर से देखा एक पार्टिकल आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, तो सेंटर के अबाउट इसकी तो देखो ये पार्टिकल के पास वेलोसिटी इधर वाले में एच, पार्टिकल का मास एम था तो एम वी एच इसका एंगुलर मोमेंटम होगा, M V H, M V momentum into H, इसका क्या हो जाएगा एंगुलर मोमेंटम हो जाएगा बेटा। सो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम M V H हो गया, वो मैंने आपको बता दिया, पार्टिकल आ रहा था, आ रहा था, आ रहा था, ऐसे जाएगा, है ना। फाइनल एंगुलर मोमेंटम में बॉडी रोटेट कर रही है तो हम रोटेशन वाले को ही कंसीडर करते हुए चल रहे थे। फाइनल एंगुलर मोमेंटम में आई इंटू ओमेगा लिखा मैंने। एंगुलर मोमेंटम रोटेशन के लिए आता है बेटा, ठीक है। सो, यहां पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्योंकि हॉलो स्फीयर है two by three M R square हो जाएगा एक तो, प्लस छोटा पार्टिकल चिपका हुआ है इसलिए उसका एम आर स्क्वायर हो जाएगा और साथ में ओमेगा हो जाएगा बेटा। ओमेगा को क्योंकि यहाँ पे देखो प्योर रोलिंग बोला है उन लोगों ने, क्वेश्चन में बोला है कि बिना स्लिपिंग के जा रहा है तो प्योर रोलिंग की बात कर रहा है, उसके लिए बेटा वी डैश ओमेगा आर के बराबर रहेगा और omega can be written as V dash by R, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया।
सो एल फाइनल जो होगा it will be two by three capital M plus का small m into omega r square. Omega की जगह v dash by r put कर देता हूँ मैं, ओमेगा की जगह पे बेटा मैं v dash by r put करूँ, so it will be v dash by r dot r square. तो एक आर से आर मर जाएगा। सो फाइनल एंगुलर मोमेंटम बनता है two by three capital M plus का स्मॉल एम। बेटा we dash की जगह पे क्या मैं m v upon small m plus capital M लिख दूँ इंटू are. वो इनिशियल एंगुलर मोमेंटम, ये फाइनल एंगुलर मोमेंटम। चलिए भाई, from the momentum conservation we know that initial angular momentum बराबर फाइनल एंगुलर मोमेंटम। तो यहां से बेटा m v h is equals to m v r divide by small m plus capital M into two by three capital M plus का स्मॉल एम। बेटा यहां से देखा एम वी से एम वी मर जाएगा, तो एच बनता है r upon small m plus capital M, two by three M plus का स्मॉल एम। मेरे बच्चे यहाँ पे कंडीशन हम खुद से सोचते हैं क्वेश्चन को आसान करने के लिए, और सेंस वाली बात है वो, ऐसा नहीं कि तुक्के में सोच रहे उसको, है ना, सेंस वाली बात है। Since we know that mass particle is, mass particle is very small, है ना, मास पार्टिकल बहुत छोटा है as compare to the cylinder, as compare to hollow cylinder. Hollow cylinder के रेस्पेक्ट में जो मास पार्टिकल है बहुत छोटा है, और अगर वो बहुत छोटा है तो मास पार्टिकल जो है वो बहुत छोटा हो जाएगा as compare to the cylinder. तो h is equals to r divide by, बेटा यहां पे आप देखेंगे स्मॉल एम में कैपिटल एम को प्लस किया, बट क्योंकि स्मॉल एम बहुत छोटा है कैपिटल एम से तो उसके रेस्पेक्ट में तो नेग्लिजिबल हो जाएगा, तो उसको मैंने नेग्लिजिबल कर दिया, सीधा कैपिटल एम लिख दिया। Two by three capital M, बेटा इसको भी नेग्लिजिबल कर दिया, जहां जहां स्मॉल एम था वहां से उसको गायब कर दीजिए, नेग्लिजिबल कर दीजिए। So small m capital M से कैपिटल एम मर जाएगा, आर की वैल्यू, एच की वैल्यू बनेगी टू आर बाई थ्री। बेटा ये आंसर आएगा आपका, this will be the height of this, ठीक है, टू आर बाई थ्री ये मुझे मिल रहा है मेरे इस बी ऑप्शन में। So this is your final answer. तो फटाफट से इसको नोट कीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट पे आते हैं, अगले सवाल पे आएंगे। पहले मोमेंटम कंजर्वेशन, क्योंकि ट्रांसलेशन भी हो रहा था और रोटेशन भी हो रहा था, तो पहले ट्रांसलेशन के लिए बात की, फिर बातें की रोटेशन के लिए, तो वहां से हमें रिजल्ट मिल गया। यहाँ पे स्मॉल एम साथ में आ रहा था, मैंने बोला भैया स्मॉल एम जो है बहुत छोटा हो जाएगा कैपिटल एम के रेस्पेक्ट में, तो जहां जहां स्मॉल एम है वहां से उसको गायब कर दिया नेग्लिजिबल कंसिडर करते हुए। तो नेग्लिजिबल कंसिडर किया, स्मॉल एम की जगह कैपिटल एम रह गया सिर्फ, मरे यहाँ से two r by three is the answer.
समझ आती है बातें? अगले सवाल की ओर बढ़ सकते हैं। चलो भाई अगला सवाल देखते हैं क्या बोलता है। A cylinder of mass m and radius small r is mounted on a frictionless axle over a well. The rope of negligible mass is wrapped around the cylinder and the bucket of mass m is suspended from the rope. The linear acceleration of the bucket will be. बेटा क्या बोला है, एक सिलेंडर जिसका मास m है और रेडियस r है। So I am having this cylinder जिसका मास m है और जिसका रेडियस r है। Capital M is the mass and radius is small r. इस पे एक रस्सी बाँध के रखी हुई हमने और रस्सी का एक जो हिस्सा है वो एक बकेट से अटैच्ड है बेटा। रस्सी का एक हिस्सा बकेट से अटैच्ड है। A rope of negligible bucket of mass m, bucket का मास यहाँ पे बेटा स्मॉल m हो जाएगा, small m is suspended from the rope. The linear acceleration of the bucket, बेटा बकेट का एक्सेलरेशन क्या होगा? We know better, जैसे बकेट नीचे जाएगी ये सिलेंडर जो है इस एक्सिस के अबाउट घूमेगा, जैसे बकेट नीचे जाएगी ये सिलेंडर इस एक्सिस के अबाउट घूमेगा। तो बकेट को नीचे ले जाने के लिए कौन जिम्मेदार? पहले तो मैं फोर्सेस बनाता हूँ बकेट पे लगने वाले। बेटा बकेट पे लगेगा mg वाला फोर्स, बकेट पे लगेगा टेंशन टी वाला फोर्स, और बकेट नीचे जा रहा है ए एक्सेलरेशन से, तो यहाँ पे mg माइनस का T is equals to ma, ये मैंने बकेट के लिए लिखा है बेटा। यही टेंशन इस सिलेंडर को भी घुमा रहा था। ऑब्वियसली बात है, रस्सी जैसे घूमेगी, रस्सी जैसे नीचे खींचेगी सिलेंडर घूमेगा। अरे यार ऐसे तो होता है, जैसे रस्सी नीचे की तरफ पुल होती है ये घूमता है। अच्छा ये सिलेंडर है, कौन सा है? Cylinder of mass m। बेटा यहाँ पे ये सिलेंडर जो है, अगर कुछ नहीं बोला तो सॉलिड कंसीडर कर लेना। अगर ये सॉलिड सिलेंडर है तो ये टॉप टी जो है इसको क्या कर रहा है, वो घुमा रहा है। टी क्या कर रहा है मेरे बच्चे, इसको घुमा रहा है इसके सेंटर के अबाउट, ये आर डिस्टेंस, ये T. So torque equals to R T, also torque equals to I alpha equals to R T. बेटा ये सेंटर के अबाउट घूम रहा है, सिर्फ सिलेंडर बोला है, अगर वो हॉलो नहीं बोल रहा है तो सॉलिड कंसिडर कीजिए। तो M R square by two into alpha equals to alpha into T, sorry R T. एक आर से आर मर जाएगा तो M R alpha upon two equals to T. बेटा A equals to alpha R वाले रिलेशन से अल्फा की जगह ए अपॉन आर लिखने में कोई बुराई नहीं है। So M R by two dot A upon R equals to T, R से आर मर जाएगा, टी का वैल्यू बेटा एम ए बाई टू आएगा। यहां तक तो कोई समस्या नहीं थी, सब बढ़िया चल रहा था। टी को उठा के यहां पे पुट किया, so it comes out be M G minus M A by two equals to M A. So M G is equals to small m plus capital M by two into A, और ए का वैल्यू हो जाएगा मेरे बच्चे M G divide by small m plus capital M by two, या फिर two M G divided by two M plus capital M.
अरे एलसीएम वगैरह लो, two M plus capital M equals to two M G, so two M G divide by two M plus capital M, this is the acceleration. यही तो बताना था मुझे, यही तो बताना था मुझे एक्सेलरेशन, जो मैंने बता दिया, और यह पार्ट अपना कंप्लीट हो गया। समझ आती है बातें सभी को, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सिंपल सी बातें हैं। बस आपको इतना जानना है कि पहले बकेट के लिए सॉल्व करा, फिर आपने इसके लिए सॉल्व किया। अगर क्वेश्चन में कुछ नहीं बोला, सिर्फ सिलेंडर बोला है, तो मैंने उसको सॉलिड सिलेंडर कंसीडर करके I equals to M R square by two किया सेंटर के अबाउट से, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। भाई कोई समस्या तो नहीं है ना, आगे बढ़ सकते हैं, आगे बढ़ते हैं। Let's see some previous year questions based on this rotational motion. बेटा सबसे पहला सवाल मैं 2021 को उठा लेता हूं। बोला गया है moment of inertia of four bodies having the same mass and radius are reported as. बेटा चार बॉडीज है अलग अलग, मास चारों का सेम है, रेडियस चारों के सेम है। पहली बॉडी एक सर्कुलर रिंग है जिसके डायमीटर के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। तो सर्कुलर रिंग के अब डायमीटर के about moment of inertia, I think we know better, it is M R square by two होता है। होता है कि नहीं होता भाई? M R square by two. दूसरा है moment of inertia of a circular disc about an axis perpendicular to the disc and going through the centre. बेटा अगर यहां पे एक डिस्क मैं बना लूं, एक डिस्क के ऐसी एक्सिस जो कि डिस्क के परपेंडिकुलर है और सेंटर से पास हो रही है, इसके लिए moment of inertia M R square by two होता है। तीसरी बॉडी है बेटा moment of inertia of a solid cylinder about its axis, solid cylinder about its axis, solid cylinder, solid cylinder, solid cylinder, समझ गया सर। ये रहा सॉलिड सिलेंडर मेरे बच्चे और ये रहा उसका एक्सिस। इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया, बेटा सामने से देखा तो एक डिस्क की तरह दिखा, क्योंकि सॉलिड सिलेंडर को जब सामने से देखते हो तो एक डिस्क की तरह दिखता है। तो अगर सॉलिड सिलेंडर को सामने से देखा एक डिस्क की तरह दिखा, तो जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिस्क का था वही इसका भी रहेगा। चौथी बॉडी है solid sphere about its diameter. तो सॉलिड स्फीयर के डायमीटर के अबाउट अगर आप बात करोगे, so moment of inertia fourth वाला बनेगा two by five M R square, ठीक है, टू बाई फाइव मतलब zero point four M R square. चलो भाई बहुत बढ़िया। M R square by two मतलब M R square by two मतलब zero point five M R square, M R square by two मतलब zero point five M R square. तो I one, I two, I three, I four में क्या रिलेशन आएगा बेटा? I one, I to और I three तीनों बराबर हैं सर, और आई फोर जो है इन सबसे छोटा है, तो तीनों बराबर है और आई फोर सबसे छोटा है। सी ऑप्शन मिल रहा है मुझे, देख लीजिएगा क्या यही आंसर होगा इसका। हाँ सर यही आंसर होगा, I one, I two, I three तीनों बराबर है और आई फोर इनसे छोटा है, क्योंकि जब आई फोर को सॉल्व किया पॉइंट फोर आ रहा है, इनको सॉल्व किया तो पॉइंट फाइव आ रहा है, तो पॉइंट फाइव तो बड़ा होता है ना भाई पॉइंट फोर से। <laughs> सो ये C is the correct one. लिख लीजिए जल्दी से इसको।
लिख लिया सभी ने? आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। Two uniform circular disc are rotating independently in the same direction around their common axis passing through their center. The moment of inertia and the angular velocity of the first disc are 0.1 kg meter square and 10 radian per second respectively, while those for the second are 0.2 kg meter square and 5 radian per second. At some instant they get stuck together. मेरे बच्चे यहाँ पे दो सर्कुलर डिस्क की बात कर रहे हैं, तो पहली डिस्क घूम रही थी, मोमेंट ऑफ इनर्शिया दे दिया है 0.1 kg मीटर स्क्वायर, साथ ही साथ I1 हो गई है और ओमेगा 1 दे दिया है 10 रेडियन पर सेकेंड। बेटा दूसरी डिस्क की भी बात लगे हाथ कर लीजिए, और दूसरी डिस्क के लिए जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया उन्होंने बोला है it's 0.2 kg metre square and the angular velocity is given as omega two S which is 5 radian per second. पहले ये अलग अलग स्पीड से घूम रही थी, ये ओमेगा 1 से घूम रही थी, ये ओमेगा 2 से घूम रही थी, है ना। लेकिन क्या हुआ, ये दोनों जो डिस्क थी बेटा वो चिपक गई आपस में साथ, गेट स्टक टुगेदर, एक साथ चिपक गई और एक साथ घूमने लगी। अब जब ये दोनों डिस्क एक साथ चिपक गई और एक साथ घूमने लगी तो it will be something like this. देख रहे हैं, ये ऊपर वाली डिस्क, ये ऊपर वाली डिस्क, ये नीचे वाली डिस्क, ये दोनों डिस्क अब साथ में घूम रही है, तो कितने एंगुलर स्पीड से घूमेगी ये आपको बताना है। यही पूछा है? नहीं नहीं, कंबाइंड सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी पूछा है। तो क्या हो गया sir, kinetic energy of the combined system is half I omega square. आपको ओमेगा निकालना है तो आपका आंसर वैसे ही आ जाएगा। अच्छा, अब सर दोनों डिस्क अगर साथ में चिपक गई है और साथ में घूम रही है तो इनका जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होगा वो I one plus I two हो जाएगा। दोनों डिस्क साथ में चिपक चुकी है, साथ में घूम रही है, तो net moment of inertia will be I one plus I two. I one ये रहा, आई टू ये रहा, तो यहाँ पे net moment of inertia will be 0.1 plus 0.2, I think it's 0.3 KG metre square. चलिए भाई, बहुत बढ़िया। अच्छा एक बात बताइए, क्या कोई बाहर से आया जिसने इनको साथ में चिपका के जबरदस्ती घुमाया? नहीं सर, बाहर से कोई भी नहीं है, बाहर से कोई नहीं आया। That means here the net external torque will be zero, और अगर नेट एक्सटर्नल टॉर्क मेरे बच्चे जीरो हो गया तो एंगुलर मोमेंटम इनिशियल वाला वो फाइनल वाले के बराबर होगा from the angular momentum conservation. So angular momentum conservation से एल इनिशियल बराबर एल फाइनल होगा। एल इनिशियल में L one plus L two हो जाएगा और एल फाइनल में वहां से आप इसको करेंगे। तो ऐसा करने से आपको मिलता है ओमेगा। ओमेगा मिलने से उसको वहां पुट करेंगे, then you will get the kinetic energy. Let's solve this बेटा। So from the angular momentum के कंजर्वेशन से एल इनिशियल एल फाइनल है, यहां पे L one plus L two equals to I one plus I two into omega.
ये हो जाएगा I one omega one plus I two omega two is equals to I one plus I two into omega. बेटा I one की जगह जीरो पॉइंट टू इंटू यहां पे टेन, देख लीजिए zero point one into ten, zero point two into five plus zero point two into five equals to zero point three into omega. यहां पे वन हो जाएगा और यहां पे भी क्या आएगा answer, one equals to zero point three into omega. So omega will be twenty by three radian per second, twenty by three radian per second omega की वैल्यू आ गई। जब दोनों डिस्क आपस में चिपक गई तो उनकी जो फाइनल एंगुलर वेलोसिटी है वो twenty by three radian per second हो जाएगी। पर मुझे ये नहीं चाहिए सर, मुझे तो काइनेटिक एनर्जी चाहिए। So kinetic energy given by half I omega का स्क्वायर, हाफ इंटू आई का वैल्यू 0.3 हो जाएगा, ओमेगा का स्क्वायर 400 बटा नौ हो जाएगा बेटा। पॉइंट हटाया, अपॉन में जीरो है, जीरो से जीरो मर गया, टू से ट्वेंटी टाइम्स ये मर जाएगा एंड थ्री थ्री जा नाइन होता है। तो बेटा it will be twenty by three joule, twenty by three joule यानी कि six point something something, twenty by three, twenty by three ये दिख रहा है सर डी ऑप्शन में। आंसर आ गया बेटा, इट्स ट्वेंटी बाई थ्री जूल, जो कि मैंने यहाँ पे सॉल्व करके दिखा दिया तुम लोगों को। This is the final kinetic energy जो हमें चाहिए थी। तो एक काम कीजिए, इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। किया नोट? कर लिया है सभी ने नोट? बढ़े आगे, अगले सवाल की ओर आते हैं। बोला गया है shown in the figure is a rigid uniform one metre rod AB held in the horizontal position by two string. देख रहे हैं आपको दो रस्सियों से इसको लटका के रखा हुआ है। रॉड का मास m है, इसके ऊपर एक और वेट जिसका मास 2m है उसको लगा के रखा है 75 सेंटीमीटर फ्रॉम द ए पे। तो ए वाली स्ट्रिंग में कितनी टेंशन होगी ये बताइए बेटा। इस डायग्राम को मैं जरा अच्छे से बनाना चाहता हूं, तो मैं यहां पे बड़ा डायग्राम बनाना चाहता हूं। तो लेट्स से ये मैंने बनाया बड़ा वाला डायग्राम। बेटा इसको होल्ड करने के लिए दो रस्सियों का इस्तेमाल किया गया है, एक है ए वाली और एक है बी वाली। यहां पे बेटा 2mg वाला एक फोर्स लगेगा इस पे, यहां से 2mg वाला फोर्स लगा, बिल्कुल सेंटर पे एक फोर्स mg भी लगेगा जिसका खुद का वेट होगा बेटा। यहां पे टेंशन आएगा TA, यहां पे टेंशन आएगा टीबी। मेरे बच्चे एक बात जो इन्होंने यहां पे डायग्राम के माध्यम से हमें बताने की कोशिश करी है वो ये है कि मेरे बच्चे इसको इक्विलिब्रियम में रखो, ठीक है। डायग्राम के माध्यम से वो एक चीज बताना चाहते हैं, वो आप समझ चुके होंगे कि इक्विलिब्रियम में। अच्छा ये कितनी मीटर की है? ये पूरी वन मीटर की है। हंड्रेड सेंटीमीटर बोलूं या फिर वन मीटर बोलूं एक ही बात है। और यहां पे ये पचास सेंटीमीटर हो जाएगा बच्चे, तो यहां से भी ये पचास सेंटीमीटर हो जाएगा।
ये वाला पार्ट होगा 25 सेंटीमीटर का बी से, क्योंकि यहां से पूरा ये 75 था, 75 100 में से 75 25 सेंटीमीटर। अब आपको क्या करना है, आपको फाइंड करना है tension in the string A. A में टेंशन फाइंड करना है, तो मैंने बोला कि लेट से let us consider, let us find, let us find net torque about B. B point के अबाउट नेट टॉर्क फाइंड करते हैं। नेट टॉर्क अबाउट बी का मतलब क्या है? अबाउट बी का मतलब यह है कि axis of rotation, axis of rotation B से पास होगा। एक्सिस ऑफ रोटेशन बी से पास हो रहा है, तो अगर यहां पे मैं अपने हाथ को ऐसे रख लूं एक्सिस ऑफ रोटेशन पे, यह axis of rotation T A body को ऐसे घुमाना चाहता है इधर की तरफ, एमजी बॉडी को ऐसे घुमाना चाहता है और टू एमजी भी बॉडी को ऐसे घुमाना चाहता है। तो बेटा टू एमजी की टेंडेंसी बॉडी को इधर की तरफ घुमाने की, एमजी की टेंडेंसी बॉडी को इधर घुमाने की और टेंशन की टेंडेंसी इधर घुमाने की। ये फोर्सेस है, इनके डिस्टेंसेस आपको पता है, टॉर्क निकाल सकते हो और उसको जीरो के बराबर कर देना। क्यों? क्योंकि सर बॉडी यहां पे रोटेशनल इक्विलिब्रियम है, here body is in equilibrium. और बेटा जब भी बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है तो ना तो वो रोटेट करेगी ना ही वो मोशन करेगी, है ना, ना तो वो रोटेट करेगी ना तो वो लीनियर मोशन करेगी। तो अगर कोई रोटेशन ही नहीं हो रहा तो नेट टॉर्क जीरो होगा बेटा। तो यहां पे एक पहली बात तो ये होती है कि नेट फोर्स जीरो हो जाता है, ऑल्सो यहां पे नेट टॉर्क भी जीरो होता है बेटा। तो मैं टॉर्क का सहारा ले रहा हूं, तो बी पॉइंट के अबाउट नेट टॉर्क को जीरो किया। तो let's solve it again here. So tension T A की वजह से टी ए इंटू हंड्रेड, बेटा ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमा रहा है, मैंने माइनस का साथ ले लिया, प्लस का एम जी इंटू फिफ्टी, बेटा ये क्या कर रहा है, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज में घुमा रहा है, प्लस में ले लिया, प्लस का टू एम जी इंटू ट्वेंटी फाइव, ये भी क्लॉकवाइज डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज में घुमा रहा था इसलिए कर लिया। Net torque R into F, net torque R into F, force है टी ए, आर कितना है हंड्रेड सेंटीमीटर, फोर्स है एम जी, आर कितना फिफ्टी सेंटीमीटर, फोर्स है टू एम जी, आर कितना ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर। चलो बहुत बढ़िया। अब आप समझदार हैं, इसको मीटर में कन्वर्ट जरूर कर लेना ताकि गलती ना हो हमसे। सब हटा दो। सो माइनस का टी ए प्लस का M G by two plus का M G by two equals to zero. तो T A equals to M G, this is your final answer. T A का वैल्यू एम जी होना चाहिए, ठीक है। So one M G is the answer here, जो कि मुझे डी ऑप्शन में मिल रहा है, तो ये हमारा फाइनल आंसर है।
देखा? अच्छा, अगर आप किसी और पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालते, अगर आप इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालते तो टी ए भी आता, टी बी भी आता। अगर आप इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकालते तो ए भी आता, बी भी आता। तो मैंने क्या किया, बी नहीं चाहिए तो बी पॉइंट के अबाउट टॉर्क निकाल दो। अगर आपको ए पॉइंट नहीं चाहिए था तो आप ए के अबाउट टॉर्क निकाल देते, ठीक है, उससे उसका खुद का टॉर्क जीरो हो जाता है। Net torque due to TB should be zero, क्योंकि वो खुद ब खुद एक्सिस से पास हो रहा है बेटा। जो फोर्स एक्सिस पे होता है वो उसका कभी कोई टॉर्क नहीं आएगा, तो टीबी की वजह से टॉर्क जीरो रहता है यहां पे, ठीक है। बाकी सबकी वजह से मैंने टॉर्क निकाला, उनका समेशन वगैरह किया और जीरो के बराबर कर दिया रोटेशनल इक्विलिब्रियम की वजह से। रोटेशनल इक्विलिब्रियम की वजह से ये काम किया मैंने, ठीक है। चलिए भाई, तो लिखना शुरू करेंगे यहां से। ये सारी बातें लिख लो यार, फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग। लिखा सभी ने, ये भी हो गया। चलिए भाई, बहुत बढ़िया, आगे बढ़े। अगले सवाल पे बोला गया, a solid sphere of mass m and the radius capital R is divided into two unequal parts. The first part has a mass of 7m by 8 and is converted into a uniform disc of radius 2r. The second part is converted into a uniform solid sphere. Let's say I1 and I2 be the moment of inertia of these new bodies, then the ratio of I1 by I2 is given as. बेटा एक सॉलिड स्फीयर था अपने पास, बराबर नहीं काटा है उसको, divided into two unequal part, है ना, बराबर बराबर का बंटवारा मत करना, यहां से बंटवारा कर दो इसको। यहां से बंटवारा करने पे एक पार्ट यहां पे अपना ऐसा बन जाएगा और एक पार्ट यहां पे अपना ऐसे बन जाएगा। इसका मास होगा सेवन एम बाई एट, तो बेटा इसका मास हो जाएगा एम बाई एट। हाँ सर बिल्कुल। इस वाले को आपने मॉडिफाई किया और आपने कन्वर्ट किया इसको इन द डिस्क जिसका रेडियस है टू are. इस वाले को आपने कन्वर्ट किया और एक सॉलिड स्फीयर बना दिया, सॉलिड स्फीयर ही बनाया ना, हाँ, जिसका रेडियस पता नहीं सर कितना है, लेट से मैंने मान लिया इसका रेडियस स्मॉल are, ठीक है। तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I one, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I to, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I to, तो I one और आई टू का रेशियो बताना है, ठीक है। अबाउट द एक्सिस ही फाइंड किया यहाँ पे, तो एक्सिस के अबाउट इसका moment of inertia I one, axis के अबाउट उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया I to. यार मेरे हिसाब से I one तो मैं निकाल लूंगा M R square by two करके, एक्सिस इसकी यही होती है ना मेरे बच्चे, तो एक्सिस के अबाउट डिस्क है ये डिस्क, तो डिस्क का M R square by two होता है, यहां पे आर की जगह टू आर पुट करना है तो it will be four M R square by two, यानी कि टू एम आर स्क्वायर हो जाएगा ये। I one तो निकल गया, it will be two M R square, इसमें कोई आपत्ति नहीं है सर।
I one को तो मैं सॉल्व कर दूंगा, इसमें तो कोई दिक्कत आएगी ही नहीं मुझे। जैसे कि I one के लिए मैंने जब लिखा it will be your M R one का square by two, so M into R one यहाँ पे बेटा टू आर है, इसका स्क्वायर करेंगे और अपॉन में टू लिखेंगे। सो I one जो आ रहा है it will be four M R square by two, तो I one की वैल्यू तो बहुत इजीली निकल जाएगी टू एम आर स्क्वायर। दिक्कत क्या आ रही है, इसका रेडियस मुझे नहीं पता, इसका रेडियस तो उन्होंने बोल दिया था टू आर है, देखो ना disc of radius two R. दिक्कत आ रही इसका रेडियस मैं नहीं जानता क्या होगा, तो इसके रेडियस को कन्वर्ट करना है। हाँ, इनिशियल वाले का रेडियस मैं जानता हूं, इसका कैपिटल आर रेडियस था, जब इसको हमने बंटवारा किया तो इसका रेडियस कैपिटल आर था। इसके रेस्पेक्ट में ये वाला पता है अपने को, लेकिन वो नहीं पता, तो क्या करें बेटा, एक काम करो, यहां से एक बात हम जानते हैं कि डेंसिटी इनकी सेम रहेगी। हाँ सर, डेंसिटी सेम रहेगी sir, same material, same material की वजह से यहां पे सेम डेंसिटी भी रहेगी, इनका मटेरियल सेम है जिसके कारण इनकी डेंसिटी भी सेम रहेगी। तो बेटा जो डेंसिटी इसकी वही डेंसिटी इसकी होगी। चलो भाई, तो डेंसिटी से बराबरी करते इसकी, density equals to mass upon volume, तो मास इनिशियल वाला वॉल्यूम इनिशियल वाला इक्वल्स टू मास फाइनल वाला मास वॉल्यूम फाइनल वाला। बेटा initial mass m by eight, initial volume four by three pi r cube, ऐसा करोगे एम बाई एट से equals to final mass, mass अच्छा सॉरी इनिशियल वाले से कंपेयर करें उसको, तो यहाँ पे एम आएगा और यहाँ पे आएगा m by eight into four by three pi r cube. चलो बेटा एम से एम मर जाएगा, फोर बाई थ्री पाई से फोर बाई थ्री पाई मर जाएगा, so one by four r cube is equals to, sorry one by four, one by r cube is equals to one by four small r cube. तो r cube is equals to eight r cube. So r equals to two r and from here small r equals to capital R by two. So जो इनिशियली हमारे पास स्फीयर था उससे चीजों को कंपेयर करते चले, भाई मटेरियल तो सेम है ना सबका, इसका जो मटेरियल इनका भी वही मटेरियल, इसका भी वही मटेरियल, तो मटेरियल सेम है तो इनिशियल वाले से इसको कंपेयर किया, ये हमारा इनिशियल वाला हो जाएगा, ये हमारा फाइनल वाला हो जाएगा। तो दोनों का आपस में कंपेयर किया, दोनों की डेंसिटी तो सेम थी मटेरियल सेम होने की वजह से, बट वॉल्यूम में परिवर्तन हो जाएगा इस पर, है ना। तो वहां से रिलेशन आ रहा है कि small r equals to capital R by two है। तो अब हमारे पास एक सॉलिड स्फीयर जिसका रेडियस स्मॉल आर है, जिसका मास है कितना एम बाई एट, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालें, इसका moment of inertia I two given by two by five M R square, so it will be two by five, mass इसका एम बाई एट है इंटू रेडियस इसका कैपिटल आर बाई टू है, तो capital R square by four हो जाएगा। टू फोर ज़ा एट होता है, फोर फोर सिक्सटीन, फाइव ज़ा एटी, तो M R square by eighty हो जाएगा ये।
I two. वैसे ही यहाँ पे I one को भी करेक्ट करो, यहाँ पे मास की जगह, मास की जगह हमें seven M by eight put करना है, इसका मास सेवन एम बाई एट हो जाएगा, सेवन बाई एट, ठीक है। तो इसको करेक्शन करना बेटा, इसका भी मास यहाँ पे सेवन एम बाई एट करेंगे हम लोग। So I one is again seven four ज़ा ट्वेंटी एट, या फिर टू से टू मार देते हैं, फोर टू ज़ा एट, so seven M R square by four आएगा बेसिकली इसका, ठीक है। इसका रेशियो आएगा seven M R square by four, देख लेना यार एक बार करके, ठीक है। It will be two M R square into seven, तो टू से वो फोर टाइम्स कैंसिल होता है। तो इसका I one आ रहा है seven M R square by four, I two आ रहा है एम आर स्क्वायर बाई अस्सी, तो I one by I two का रेशियो पूछ रहा है वो हमसे, हम निकाल देते हैं। I one by I two seven M R square by four into M R square by अस्सी, एम आर स्क्वायर से एम आर स्क्वायर मर जाएगा, फोर से ट्वेंटी टाइम्स मर जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होते हैं, तो I one by I two का जो रेशियो आ रहा है it's one forty upon one, one forty divided by one जो कि मुझे मिलता है यहां बी ऑप्शन में, तो B is the correct one, ठीक है। <clears throat> यहां पे करेक्शन करना बेटा, हम सिर्फ एम ले रहे थे लेकिन असल में डिस्क का मास तो सेवन एम बाई एट है ना, तो सेवन एम बाई एट मास लेना है, सेवन बाई एट से मल्टीप्लाई, अब अब सही है आंसर। फिर ये वाला पार्ट नोट किया सभी ने, लिख लो इसको भी। यहाँ पे I one by I two, देखो ये ट्वेंटी ऊपर जाएगा, सेवन टू ज़ा फोर्टीन होते हैं और जीरो लग जाएगा, वन फोर्टी टू वन। चलिए भाई बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल बोलता है एक यूनिफॉर्म रॉड जिसका लेंथ L है is being rotated in a horizontal plane with a constant angular speed about an axis passing through one of its end. If the tension generated in the rod due to the rotation is Tx at a distance x from the axis, then which of the following graph uh, depicts it most clear closely, है ना। ठीक है बेटा, सबसे करीबी ग्राफ कौन सा रहेगा बेटा? मैंने क्या बोला यहाँ पे, एक रॉड अपने पास में है जो कि रोटेट कर रही है अबाउट इट्स एंड, यही बोला है, about with the constant angular speed about an axis passing through one of its end. यहां से एक्सिस पास हो रही है और ये रॉड रोटेट कर रही है। बेटा एक्स डिस्टेंस पे उन्होंने बोला है यहां पे कहीं पे जो टेंशन लगेगा वो होगा टी एक्स, ठीक है। रॉड का लेंथ ओवरऑल कितना है, एल है। रॉड का ओवरऑल लेंथ कितना है, एल है। रॉड का लेंथ एल हो जाएगा, रॉड का मास अभी हमें जरूरत पड़ेगी तो मैं बता दूंगा आपको, लेकिन इस पॉइंट पे टेंशन टी एक्स है, तो आपको टी एक्स का ग्राफ वर्सेस एक्स बताना है कि ये एक्स के साथ कैसे वेरी कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए कौन सा परफेक्ट ग्राफ रहेगा? तो मैंने ये बोला कि यार देखो यहां तक तो छोड़ दो, x इक्वल्स यहां पे तो x तक था, लेकिन यहां तक आते थोड़ा सा ना, यहां से लेके यहां के बीच में, क्योंकि इधर जो भी टेंशन जनरेट होगा it is all because of this mass, ठीक है। तो ये जो टेंशन यहां जनरेट हो रहा है इसकी जिम्मेदारी इतने पार्ट को संभालने की है, इतने से पार्ट को, ये बाहर वाला पार्ट जो है, इसके लिए चर्चा करते बेटा। इस पार्ट में एक छोटा सा एलिमेंट हमने कंसीडर किया, तो हम यहां पे सबसे पहले स्मॉल एलिमेंट को लेकर सॉल्व करते हैं। तो आओ जरा मैं तुम्हें बताऊं कैसे स्मॉल एलिमेंट कंसीडर करना है। हाँ कर ले भाई पेज जेड।
चलो, सो, इतने से पार्ट पे मैंने एक छोटा सा एलिमेंट कंसीडर किया जिसका मास हो जाएगा बेटा डीएम। इस छोटे से एलिमेंट पे टेंशन टी लग रहा होगा, ठीक है, और ये टेंशन टी क्या इसको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कराएगा? बिल्कुल कराएगा sir. So D M omega, और ये डिस्टेंस जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, एल एक्स मान लेता हूं ना, एक्स का स्क्वायर, सही है, ठीक है। एक्स डिस्टेंस पे तुम फाइंड कर रहे थे वैसे भी, तो एक्स डिस्टेंस पे टेंशन तुम्हें पता ही था, है ना, ठीक है। तो दिस इज योर dt। छोटे से एलिमेंट जो कि वहां से एक्स डिस्टेंस पे था, उस के लिए मैंने ये सारी बातें सॉल्व करी। बेटा डीएम को एक्स के साथ इंटीग्रेट नहीं कर सकते, जब मैं इसका इंटीग्रेशन करूंगा dt तो मुझे टी मिल जाएगा which is equals to integration of dm omega x square. मेरे बच्चे एक दिक्कत आती है कि मास का इंटीग्रेशन x के साथ नहीं कर सकते, तो आपको डीएम को एलिमिनेट करना पड़ेगा। तो डीएम को एलिमिनेट कैसे करते हैं, मैंने बोला यार ओवरऑल रॉड जो है अपने पास उसका लेंथ मान लीजिए एल हो जाएगा, इसका मास मान लीजिए एम हो जाएगा। इस रॉड में एक छोटा सा एलिमेंट आपने ले लिया जिसका मास डीएम हो जाएगा, जिसकी लेंथ मैंने डीएक्स मान ली है। तो एल लेंथ की रॉड थी जिसका मास था एम, तो यूनिट लेंथ की रॉड का मास होगा एम बाय एल, है ना। तो जो छोटा सा एलिमेंट आपने लिया है dx लेंथ का, उसका मास होगा m by L into d x, और ये dm के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे यूनिटरी मेथड का यूज करते हुए मैं dm को एलिमिनेट करता हूं, and t can be written as integral of m by L omega dot dx into x square. बेटा लिमिट्स कहां से कहां तक लगेगी ये सोचना बहुत जरूरी है। तो मैंने क्या बोला, देखो x डिस्टेंस पे टेंशन t हमें पता है, ये पता है ऑलरेडी, तो x से लेके L तक के बीच की बातें हम कर लेते हैं। यहां पे हमें पता चल जाएगा टेंशन कितना है, क्योंकि ये टेंशन बेसिकली ऐसे लगेगा, मतलब इस पूरे पार्ट को संभालने का, ये पूरे पार्ट को संभालने का जिम्मा ये टेंशन T ले रहा है। तो मैं x पे टेंशन T मुझे पता है, तो L पे टेंशन T निकाल लेता हूं, कितना होगा वो देख लेते हैं ना, चलेगा क्या। तो मैंने बोला यार इसको क्यों ना हम x से लेके L तक सॉल्व कर लें ताकि मेरा काम आसान हो जाए, है ना। X पे तो टेंशन वैसे भी पता ही आपको कितनी होती है, है ना, तो L पे टेंशन देख लेंगे फिर। सो, यहां से जब हमने इसको सॉल्व किया तो m ओमेगा बाय L ये बाहर आ गया, इंटीग्रेशन किया x स्क्वायर dx का, m ओमेगा बाय L। हम्म, क्या करें इसको, m omega, omega square r, m omega square r है ना, हम्म, m omega square r, omega square omega square omega square into d x.
लो भाई, सो ओमेगा स्क्वायर यहाँ पे, और इसको करेक्ट करो यार, क्या कर दिया मैंने, ये पाप हो गया है ना। सो इसको इंटीग्रेट करा, एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा और यहां से लिमिट एक्स से लेके एल तक लगी रहेगी। So it will be m omega square by L, upper limit हो जाएगी L square by two minus lower limit हो जाएगी एक्स स्क्वायर बाई टू, और यहाँ पे ये हो जाएगा T X. So it comes out be m omega square by L, L square minus x square by two. Two चाहो तो बाहर निकाल से रख सकते हो, तुम्हारी इच्छा श्रद्धा है, कोई रोक टोक नहीं रहेगी इस पे। सो, हमें पता था x से लेके L तक के लिए इसको हमने सॉल्व किया, क्योंकि x पे मुझे टेंशन पता था तो L तक भी हम इसको लेके जा सकते थे। तो बेटा यहां से tx और x का आप रिलेशन देख रहे हो बेटा, तो it will be something like parabola curve बनेगा ये। ऑल्सो जैसे जैसे x को इंक्रीज करेंगे tx का वैल्यू डिक्रीज होगा बेटा, क्योंकि यहां पे देखो माइनस का साइन है, x को इंक्रीज करोगे तो ये पूरी वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी, x को इंक्रीज करने से tx decrease होगा। तो पैराबोला का कर्व और जिसमें x increase करने से t decrease हो जाए वो हमारा बिल्कुल सही कर्व बनेगा। पहली बात, पैराबोला यहां देखने को मिल रहा है लेकिन यहां नहीं दिख रहा, यहां पे भी नहीं दिख रहा, यहां देखने को मिल रहा है। यहां पे जैसे जैसे मैं x को इंक्रीज कर रहा हूं आप देख रहे हो टेंशन भी इंक्रीज हो रहा है। ये ऑप्शन बिल्कुल गलत कंसिडर किया जाएगा क्योंकि हमारे लिए x को इंक्रीज करने से टेंशन डिक्रीज होनी चाहिए थी। जैसे जैसे x को इंक्रीज करते जाओगे टेंशन डिक्रीज होता जाएगा, और यहां पे हमने बोला कि जो L पे टेंशन होगा वो जीरो हो जाएगा। ठीक है, समझते हो बात को, क्लियर रहेगा? तो जब x का वैल्यू जीरो तो टेंशन उस टाइम पे मैक्सिमम, जहां पे x का वैल्यू जीरो रहेगा वहां पे टेंशन मैक्सिमम होगा, और जैसे जैसे x जो है हमारा L के बराबर होगा मेरे बच्चे, टेंशन जो हो जाएगा वो मैक्सिमम हो जाएगा। ठीक है, समझते हो बात को, लिख लो इसको जल्दी से, लिखा सभी ने? ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना एक मिनट रुको। हम्म, जब x का वैल्यू जीरो तो यहां पे टेंशन मैक्सिमम, और जैसे जैसे यहां जाओगे यहां टेंशन मिनिमम होती जाती है फिर, है ना। ये लिख लो इसको, लिख लो लिख लो लिख लो, ये पूरा पार्ट हो गया, बहुत बढ़िया। सो यहाँ पे अपना ये जो रोटेशन का पार्ट है बेटा ये कंप्लीट हो जाता है। बाकी उम्मीद करता हूं जो बातें मैंने आपको बताई वो समझ आती होंगी, रोटेशन के जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया और ये सारे वाले कॉन्सेप्ट्स हैं वो सब समझ आते होंगे।
क्वेश्चंस ऐसा नहीं कि यहाँ पे जो मैंने कराया वो बहुत ज्यादा हो गए, लेकिन हाँ इतना है कि आपके वो जो थॉट है क्वेश्चंस को लेके वो चीज क्लियर हुई होगी। अपार्ट फ्रॉम दिस एक काम और कर लेना, आप लोगों को और क्वेश्चंस मिले उनको जरूर सॉल्व करो। बाकी वीडियो अगर दोबारा देखनी हो तो आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हो। यहाँ पे आके आपको सिर्फ IIT JEE में जाना है और यहाँ पे आपके क्रैश कोर्स वीडियोस आपको मिल जाएंगे। वो वीडियोस भले आपको फिजिक्स में कोई डाउट हो, फिजिक्स के देखो, केमिस्ट्री में कोई डाउट हो या फिर मैथ्स में कोई डाउट हो, तो आप वहां जाके क्लियर कर सकते हो अपने, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको वेबसाइट पे मिल जाएगी। तो अब से आपको वीडियोस को इधर उधर जाके ढूंढने की जरूरत नहीं है, सीधा यहीं आ जाओ, यहीं पे आके अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करो, ठीक है। बाकी अगर आप लोग भी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वो जो लाल बटन दिख रहा है उसको जरूर दबा लेना, उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस कर लेना, सो that आपको नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। अपार्ट फ्रॉम दिस अपने दोस्तों तक इस सेशन को जरूर पहुंचाइए ताकि उनको भी वो सारे बेनिफिट्स मिल सकें जो आप लोगों को मिल रहे हैं। और सेशन अगर पसंद आया तो लाइक जरूर कर देना, ठीक है। तो बस इतनी ही कहानी थी इस rotational motion की। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में एक नए चैप्टर के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए। All the very best.